संडे आपका टेस्ट होगा। सर इसमें स्टॉक डेटर सिस्टम मेथड में इसका क्या ट्रीटमेंट होगा? Return of goods HO by customer. मैंने एक class में कराया हुआ है दीपक, इसमें डायरेक्टली जब कस्टमर रिटर्न करता है तो स्टॉक डेटर में स्टॉक के दोनों साइड आ जाता है, टू साइड भी और बाय साइड भी। संडे टेस्ट रखेंगे किसका सर? ब्रांच अकाउंट का। ब्रांच अकाउंट का जो क्वेश्चन होगा वो पूरे बुक से ही होगा कोई भी। तो जो बच्चे बोल रहे हैं कि हमने होमवर्क कर लिया है तो वो क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान देना। पता चले ये रह गया वो रह गया वो नहीं। अगर पंद्रह का टेस्ट है तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि चौदह लेके आएगा कोई बच्चा, पूरे पंद्रह ही चाहिए, उसमें कोई मार्क्स कटने वाले सवाल है नहीं। जब मैं पूरे बुक के क्वेश्चन ही दे रहा हूँ, आपको कैसे प्रैक्टिस करना है, कैसे मेमोराइज करना है, सिर्फ आपके बुक के क्वेश्चन हैं, ठीक है। चलिए आज करेंगे हम departmental, एक सिंपल सा और न्यू चैप्टर, departmental. Departmental. चलिए देखिए departmental, departmental का मतलब क्या होता है हम समझ लेते हैं। कई बार हम जब बिजनेस करते हैं ना, जब हम बिजनेस करते हैं और बहुत सारे बिजनेसमैन को ऐसा फील होता है कि जब हम बिजनेस कर रहे हैं और बहुत टाइम से हम बिजनेस करे जा रहे हैं और कस्टमर की भीड़ भी लगी हुई है, तब भी हमारा बिजनेस फायदे में नहीं जा रहा। दिन रात हम सेल कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, सामान बिक भी रहा है और तब भी हमारा बिजनेस फायदे में नहीं जा रहा। और जब हमारे किसी चीज़ का भी मान लेते हैं, सेगमेंट मान लेते हैं, मैंने एक क्लॉथ का सेगमेंट ओपन किया, मतलब कपड़े का काम शुरू किया, तो हमारा एक ही मोटिव रहता है, हमारा एक ही टारगेट रहता है कि भैया अगर कपड़े का काम हमने स्टार्ट किया है तो ऐसा कुछ हो कि हम और अदर काम भी कर पाए। मतलब जब हम कपड़े बेच रहे हैं, कोई भी हमारे पास कपड़े लेने आ रहा है तो वो हमसे और भी प्रोडक्ट आस्किंग करता है, क्या भैया शूज़ वगैरह भी रखते हो क्या, क्या उसके साथ जो भी एसेसरीज है कपड़े के साथ, मान लेते हैं पर्स वगैरह भी है क्या, क्या बेल्ट वगैरह भी रखते हो, तो उससे रिलेटेड भी प्रोडक्ट मांगते हैं। तो जब फ्रिक्वेंटली मेरे से वो कस्टमर वो चीज़ मांगने लगता है तो हम सोचते हैं, हम ध्यान में ऐसे सोचते हैं, पेरेंट्स का या तो इसके अंदर जब भी हमें ऐसा फील होता है कि सर हमारा जो प्रोडक्ट है कस्टमर डिमांडिंग है, तो हम क्या करते हैं, धीरे धीरे उस प्रोडक्ट को अपने दुकान में रखना चालू कर देते हैं, धीरे धीरे रखना चालू कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास आप कपड़ा बेच रहे हो, क्लॉथ बेच रहे हो, जीन्स टी शर्ट बेच रहे हो, बार बार बोल रहे हैं यार तुम जूते वूते भी रखो, आपके पास दस कस्टमर डेली के जा रहे हैं, तो आपके माइंड में एक ही ख्याल आएगा क्यों ना हम इसे रख ही लें, आप उसे रख लोगे, फिर कस्टमर और मांगेंगे, तो आपके प्रोडक्ट वैरायटी इतने ज़्यादा हो जाता है ना दुकान के अंदर, आप सोचते हो कि हम एक और दुकान खोल लें। फिर जब मैसअप होने लगता है ना, सारी चीज़ें समझ में नहीं आने लगती यार, कपड़े भी यहीं पे, जूते भी यहीं पे, बेल्ट भी यहीं पे, परफ्यूम भी यहीं पे, सब कुछ यहीं है, तो आपके मन में ख्याल आता है कि एक काम करते हैं, कपड़े को हम एक अलग रख लेते हैं और जूते को हम अलग रख लेते हैं, यानी कपड़े की दुकान को ही सेपरेट कर लेते हैं, कंपार्टमेंट बना लेते हैं कि भैया तेरे को कपड़ा लेना है तो तू उधर जाके देखिए और जूते लेने हैं तो उधर जाके देखिए। इससे क्या होगा, हमारा पूरा दुकान एक सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज में मैनेज रहेगा। तो ये हर जगह होता है, लगभग लगभग हर जगह। जो एक ही दुकान के अंदर सारी चीजें रखते हैं वो दिक्कत होती है। तो जो आपने कपड़े की दुकान को अलग कर लिया और एक जूते की दुकान को अलग कर लिया, हालाँकि वो दुकान कहाँ होगा, ज्यादा डिस्टेंस पे नहीं होगा, हो सकता है एक बहुत बड़े फ्लोर के एरिया में दो पार्ट में कंपार्ट डिपार्टमेंट हो या फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर में हो जाता है वो।
तो ऐसे सिचुएशन में मे बी पॉसिबल है कि आपका कोर बिजनेस कपड़ा बेचना है और क्लॉथ बेचना है तो उससे तो प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन आपने जो शूज का बिजनेस स्टार्ट किया तो कुछ लोगों के कहने पे वहां से लॉस हो रहा है। आप ओवरऑल प्रॉफिट निकाल रहे हो तो आप किसमें जा रहे हो सर? लॉस में ही जा रहे हो। तो हमें क्या करना होता है, departmental account का वहीं से आया कि सर आप हर एक डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट का मतलब जो शूज का आपने सेपरेट बिजनेस किया दैट इज अ डिपार्टमेंट. तो जो हर एक डिपार्टमेंट है, हर एक डिपार्टमेंट की अकाउंटिंग अलग होनी चाहिए। अगर आपको क्लॉथ के बिजनेस से बहुत समय तक प्रॉफिट दिख रहा है और शूज के बिजनेस से दिख रहा है कि दो से तीन साल में आपने देख लिया कि भैया इसकी अकाउंटिंग अलग करने की वजह से हमें पता चल गया कि यहाँ पे क्या आ रहा है, हमारा लॉस आ रहा है, तो आप उसको बंद कर दीजिए। अगर आप एक ही जगह पे सबको मिक्स रखते तो ये पता लगाना बहुत मुश्किल था, तब आप बंद नहीं कर पाते। तो सिंपल सी बात है, departmental में जैसे कि मैं सिंपल सा एक इमेज दिखाऊं तो आपने कई जगह पे देखा होगा कि ये देखो अपना सब चीज का डिपार्टमेंट क्या करते हैं, कई जगह पे अलग-अलग कर देते हैं। जैसे बिग बाजार हो गया या बहुत सारे हो गए, जितने भी हमारे मॉल्स वगैरह में देखोगे तो इनके departmental के बेसिस पे काम करते हैं ये। यानी अब बड़े-बड़े बिग बाजार या रिलायंस में चले जाओ, सुपरमार्केट जिसे बोलते हैं, तो आप देखोगे तो एक साइड जहां पे सिर्फ कपड़े का ही दिखा रख रखा है उन्होंने, एक साइड जहां पे सारा ग्रोसरी का सामान रखा हुआ है, एक साइड जहां पे सारा मान लेते हैं कि इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट रखा हुआ है, तो वो अलग-अलग सेपरेट रखते हैं हर जगह पे। तो वो इसलिए रखते हैं कि उसकी सभी की अकाउंटिंग अलग होती है। और इनफैक्ट कई जगह पे तो मैं दिल्ली में अगर देखूं तो और किसी राज्य का नहीं पता, लेकिन दिल्ली में बात करूं तो किसी आप इलेक्ट्रॉनिक शोरूम पे जाओ तो वो बोलेंगे फ्रिज लेना है तो बोलेंगे फर्स्ट फ्लोर पे जाओ, वॉशिंग मशीन चाहिए तो सेकंड फ्लोर पे जाओ, मोबाइल फोन चाहिए थर्ड फ्लोर पे जाओ। तो उन्होंने ऐसा क्यों कर रखा है? एक तो उसका सारा सामान सिस्टमेटिक हो जाए, और दूसरा उनका मेन रीजन क्या है कि उनका एक प्रॉफिट लॉस कहां से हो रहा है। कुछ दिनों में पता चला कि भैया मैं मोबाइल फोन बेच तो रहा हूं लेकिन यहां से प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस हो रहा है, तो उस सेगमेंट को क्या कर देंगे हम, वहां से हटा देंगे। तो डिपार्टमेंट वाइज हर जगह डिपार्टमेंट अलग अलग होता है, और एक और वो ऑनर एक ही होगा, लेकिन ऑनर कौन रहेगा, एक ही रहेगा। तो अगर हम डिपार्टमेंट की बात करें तो डिपार्टमेंट के अंदर आपको सिंपली क्या चीज निकालना है सर, नेट प्रॉफिट निकालना है, नेट प्रॉफिट निकालना है। और सर नेट प्रॉफिट किससे निकाला जाएगा, कैसे निकलता है नेट प्रॉफिट? नेट प्रॉफिट निकालने के लिए सबसे पहले आपको बनाना पड़ेगा ट्रेडिंग, ठीक है। ट्रेडिंग से क्या निकाल लोगे आप, ट्रेडिंग से अगेन निकाल लोगे आप ग्रॉस प्रॉफिट, और इस ग्रॉस प्रॉफिट का इस्तेमाल कहां कर लोगे, नेट प्रॉफिट निकालने में। यानी इसके लिए आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस। तो अगर आपको ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट लॉस की जानकारी है तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत आसान होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर भी खर्चे होंगे हमारे डायरेक्ट खर्चे और इनडायरेक्ट खर्चे। यानी अगर हम पी एंड एल की बात करें तो मान लेते हैं हमारा क्लॉथ का डिपार्टमेंट है, और मैंने कहा एक शूज का डिपार्टमेंट है, तो उस सिचुएशन में इसका ट्रेडिंग पी एंड एल अलग बनाओगे, इसका ट्रेडिंग पी एंड एल अलग बनाओगे, और इससे आपका नेट प्रॉफिट एक अलग दिखेगा और इसका नेट प्रॉफिट एक अलग दिखेगा। लास्ट में हम कंबाइन भी करेंगे इनको, कंबाइन करके हमें पता चलेगा कि दोनों में हमारा एक्चुअल नेट प्रॉफिट क्या हुआ। तो ये चीजें हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो दो ट्रेडिंग बनाएंगे, दो पी एंड एल बनाएंगे और एक लास्ट में फाइनली निकालेंगे। यहाँ बैलेंस शीट बनाने को आपके एग्जाम में नहीं आना जाएगा, सिर्फ ट्रेडिंग और पी एंड एल ही बनाने को दिया जाएगा। लेकिन इसमें ना एक दिक्कत आ जाती है, कई बार ऐसा होता है कि जब ये डिपार्टमेंट होता है ना, जैसे मान लेते हैं दो फ्लोर है, ये फर्स्ट फ्लोर है और ये सेकंड फ्लोर है, तो कई बार दिक्कत क्या आ जाता है कि जैसे एक कस्टमर है जिसको शूज भी लेना है और क्लॉथ भी लेना है, तो वो बिलिंग एक जगह पे करा देते हैं जाके, ठीक है ना, बिलिंग कराने की फैसिलिटी। तो यहाँ पे क्या होता है कि मान लेते हैं सेकंड फ्लोर वाले का सामान का, का, का पैसा कहाँ आ गया, फर्स्ट फ्लोर, और कई बार फर्स्ट फ्लोर वाले का पैसा कहाँ आ गया सर, सेकंड फ्लोर। तो उसको सेपरेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, वहां पे किसका प्रॉफिट कितना होगा नहीं होगा, उस चीजों के लिए हमें कुछ कॉन्सेप्ट को सीखना पड़ेगा, सीधी सी बात है। अब खर्चे की बात करें सर, अगर हमें दो ट्रेडिंग दो पी एंड एल बनाना होगा तो बड़ी मुश्किल होगी। तो हम क्या करेंगे, जो अकाउंटिंग का फॉर्मेट रखेंगे ना, कुछ ऐसा रखेंगे कि एक में ही काम हो जाए। एक में ही कैसे काम हो जाए, अगर हमारे पास दो सेगमेंट है तो हम तीन कॉलम खींच लेंगे, जिसमें से एक क्लॉथ का हो गया, एक शूज का हो गया, एक टोटल का हो गया। सेम इधर तीन सेगमेंट खींच लेंगे हम, ठीक है, जिसमें से क्या रखने वाले हैं, एक हमारा क्लॉथ का हो गया, एक शूज का हो गया, एक किसका हो गया, टोटल का। अब अगर हम सेल्स की बात करें, क्लॉथ का सेल्स क्लॉथ में चले जाएगा और इसका सेल्स शूज का शूज में चला जाएगा, और इन दोनों को जोड़ के कहां चला जाएगा, हमारा टोटल में चला जाएगा। सेम परचेज की बात करें, क्लॉथ वाला क्लॉथ में चला जाएगा, शूज वाला शूज में चला जाएगा, और इन दोनों को जोड़ के कहां रख देंगे हम, टोटल में। तो हमें डबल अकाउंटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, दो ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बनाना पड़ेगा, बेसिक सी बात है। लेकिन कुछ ऐसे खर्चे होंगे ना जिसको बांटना बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे कि एक हमने रखा हुआ है सुपरवाइजर, वो सुपरवाइजर क्लोथ वाले को भी देख रहा है और किसको देख रहा है, शूज वालों को भी देख रहा है। तो सर क्लॉथ वाले में कितना हमारा खर्चा आएगा और शूज वाले में कितना खर्चा आएगा, इसको डिवाइड करना थोड़ा सा मुश्किल है। अकाउंटेंट जो है वो दोनों जगह की अकाउंटिंग कर रहा है, इस वाले डिपार्टमेंट के भी अकाउंटिंग कर रहा है, इस वाले डिपार्टमेंट का, तो लेकिन खर्चे तो हम हर एक डिपार्टमेंट का इंडिविजुअली डालेंगे तभी हमें एक्चुअल प्रॉफिट एंड लॉस पता चल पाएगा। तो उस सिचुएशन में भैया अकाउंटेंट का कितना जाएगा, तो कुछ खर्चे कैसे बांटे जाएंगे उसके लिए आपको क्वेश्चन के अंदर बोल देगा इस रेशो में इस खर्चे को दोनों डिपार्टमेंट में बांट दो। मान लेते हैं कि एक मैनेजर रखा जो कि हमारा क्लॉथ डिपार्टमेंट को भी देख रहा है, शूज डिपार्टमेंट को देख रहा है। लंच से पहले वो क्लॉथ डिपार्टमेंट में रहता है, लंच के बाद कहां चला जाता है, शूज डिपार्टमेंट में। तो क्लियरली आधा आधा टाइम अपना क्या कर रहा है वो दे रहा है, तो उसकी सैलरी को आधा हम डाल देंगे कहां पे, क्लॉथ डिपार्टमेंट में, आधा शूज डिपार्टमेंट में। दूसरा कुछ ऐसा खर्चा मैं बोलूं जैसे कि मैंने पूरे बिजनेस को ऑर्गेनाइज करने के लिए कैपिटल लगाया, कैपिटल या लोन लिया, लोन पे हमें इंटरेस्ट जा रहा है, तो इंटरेस्ट में कितना पैसा यहां लगा यहां लगा उसको डिफाइन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे खर्चे जो दोनों में बट ही नहीं पा रहे, तो उस खर्चे को हम डाल देंगे जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में, जहां पे कंबाइन रहेगा। उस खर्चे को कहां डाल देंगे, जर्नल। तो देखो खर्चे तीन तरीके के हो गए सर। एक खर्चा हो गया वो जो कि आपको सेपरेट है, बिल्कुल सेपरेट दे रखा है। दूसरा खर्चा हो गया जिसको आप एलोकेट कर सकते हो, यानी बांट सकते हो, क्वेश्चन में गिवन होगा, जैसे मैंने अभी मैनेजर सैलरी का एग्जांपल लिया। तीसरा खर्चा होगा जिसको आप सेपरेट नहीं कर सकते, नॉट पॉसिबल के सेपरेट कर दो आप, तो उस खर्चे को कहां डालेंगे हम, journal profit and loss account में, ठीक है। तो समझ में आ रहा है आपको। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आपको डायरेक्ट खर्चे की जरूरत, मतलब समझ होनी चाहिए कि डायरेक्ट खर्चा कौन सा, जैसे कि कैरेज हो गया, वेजेस हो गया, या फिर पावर हो गया, ये सारा ट्रेडिंग में जाएगा। पी एंड एल में क्या जाएगा, सैलरी चला जाएगा, इंटरेस्ट चला जाएगा, डिस्काउंट चला जाएगा, कैरेज आउटवर्ड चला जाएगा, वो कहाँ चले जाएगा, पी एंड एल में, जैसे कि हम पहले कर रहे थे। तो यहाँ पे कुछ ऐसे खर्चे भी हैं जिसको हमें समझना होगा कि कुछ खर्चे ऐसे गिवन हैं जिसको कि हम किसको बांटने में क्या मदद लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए। एक छोटा सा मैंने लिख लिया यहाँ पे कि जो एक्सपेंस है not divided into departmental typically और इनडायरेक्ट एक्सपेंस, और ये जो बांटने वाला काम ज्यादा से ज्यादा देखने को मिलेगा ना, वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर ऐसा ज्यादा देखने को मिलेगा। जैसे कि हम बात कर लेते हैं जर्नल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, कुछ ऐसे खर्चे हैं जैसे कि जर्नल आपका बिजनेस ऑपरेशन सच रेंट, उसके अंदर रेंट हो सकता है, यूटिलिटी, इंश्योरेंस, टैक्सेस, ऐसे कुछ खर्चे हो सकते हैं जिसको बांटा नहीं जा सकता। तो अगर आपको बता दे क्वेश्चन में, मैंने कहा कि इंश्योरेंस का पैसा बांटना मुश्किल है, इसे अगर बांटना मुश्किल है तो आप कौन से अकाउंट में ले जाओगे इसे, journal profit and loss account में। लेकिन सवाल कह दे कि इंश्योरेंस 50-50 दोनों डिपार्टमेंट में बटेगा, तो आप इसे बांटोगे कहां, पी एंड एल में। कहां बांट दोगे आप? तो यानी जरूर ऐसा कोई भी खर्चा नहीं है जो कि आपको पता ना चले कि ये कैसे होगा, हर बात बताएगा। लेकिन कुछ ऐसे खर्चे हैं जिसके लिए एग्जामिनर बताएगा भी नहीं और जर्नल पी एंड एल में भी नहीं जाएगा, वो आपको समझ बूझ से काम लेना होगा। जैसे कि मैं बात करूं कैरेज इनवर्ड, तो अगर मैं कैरेज इनवर्ड की बात करूं, किसकी बात कर रहे हैं हम, कैरेज इनवर्ड, कैरेज इनवर्ड। तो अगर मैं कैरेज इनवर्ड की बात करूं तो बड़ी बेसिक सी बात है, कैरेज कब लग गया होगा सामान को खरीदने में, तो जिस डिपार्टमेंट का जितना खर्च सामान खरीदा होगा उस रेशियो में बट जाएगा carriage inward. Same discount allowed, discount allowed कब किया होगा, बेचने में, तो वो सेल्स के रेशियो में बट जाएगा हमारा। तो डिस्काउंट रिसीव वो भी किसमें बट जाएगा, परचेज। तो कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि आपको पता चल जाएगा। तो हम जब सवाल को प्रैक्टिस करेंगे तो हमें पता चल जाएगा। जैसे कि मैं बात कर देता हूँ, डेप्रीसिएशन है, नॉन एक्सपेंस है, रिकॉग्नाइज डिटेल, तो ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे लिखा है। बाकी जैसे मैं सवाल को पढ़ूंगा तो इसको मैं बता दूंगा कि क्या चीजें बढ़ सकती है और क्या चीजें नहीं बढ़ सकती। एक क्वेश्चन हम बड़ा जनरल सा बेसिक सा लेंगे जिसमें हमें सारी नॉलेज आ जाएगी, बेसिक बेसिक चीजें। तो सर यहाँ पे हम देखें तो departmental में इस सवाल को करते हैं। मेरे हिसाब से अभी तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि what exactly हम पढ़ने वाले हैं और किस तरीके का क्या रहने वाला है, एग्जैक्टली क्या हम करेंगे। तो departmental का मतलब क्या है सर, आपके दो डिपार्टमेंट होगा। जैसे कि हमारे पास एक सवाल है, पहले हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे, फिर इसकी डिटेल जानेंगे और फिर हम आगे बढ़ने वाले हैं। इसमें क्वेश्चन को पढ़ेंगे, डिटेल जानेंगे, फिर आगे बढ़ने वाले हैं।
तो सर एक सवाल है, पूरा पढ़ते हैं पहले, ये किताब में क्वेश्चन नहीं होगा, ये मैंने अलग से जो कि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट डेवलप कर दे और ये समझ में आने के बाद आपको सब समझ में आ जाएगा। कहता है from the following figure prepare the, आपको प्रिपेयर एक अकाउंट करना है, disclose the total profit, profit to department A department, एक डिपार्टमेंट ए है और एक डिपार्टमेंट आपका बी है, दो डिपार्टमेंट है। इन दोनों डिपार्टमेंट का आपको ओपनिंग स्टॉक पता है, तो आपको लिखना पता है, ये ट्रेडिंग में टू साइड में आ जाएगा। दोनों डिपार्टमेंट का क्या पता है, परचेज, तो इसका भी बहुत सिंपल सी बात है, ट्रेडिंग में टू साइड आ जाएगा। कैरिज दे रखा है, अब यहाँ पे कैरिज टोटल दे दिया, अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि भैया ये किस डिपार्टमेंट का है, ए डिपार्टमेंट का या बी डिपार्टमेंट का, तो इसको किस रेशियो में बांटा जाएगा आगे हमें बता देगा वो चीजों को। ऐसे ही देखे तो सैलरी, सर सैलरी दोनों डिपार्टमेंट का अलग दे दिया तो चिंता ही नहीं है किसी बात का। इसके हिला अब ये जितने भी खर्चे आपको दिए जा रहे हैं ना, इस खर्चे के बारे में बताया ही नहीं कि ए डिपार्टमेंट का कितना और बी डिपार्टमेंट का कितना है, तो इसको कैसे बांटना है नीचे एडजस्टमेंट देगा। सेल्स अलग अलग दे दिया, बहुत अच्छी बात है, और ये भी, और डिस्काउंट भी हमें कॉमन दे दिया। तो आप देख पा रहे हैं सवाल के अंदर कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि कॉमन है, कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि कॉमन है, मतलब कि पता ही नहीं चल पा रहा कि किस डिपार्टमेंट का, और कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि स्पेसिफिकली आपको पहले से ही बताया हुआ है। नीचे क्या कहता है एडजस्टमेंट में, कहता है goods transfer from department A to B rupees five thousand rupees, this has not yet been recorded. अब गुड्स ट्रांसफर का क्या होता है, मान लेते हैं कि आपका एक डिपार्टमेंट ए है और एक डिपार्टमेंट बी है, और मैं इसको क्लॉथ मान लेता हूं और इसको मैं शूज का मान लेता हूं, ठीक है ना। ऐसे ही हम सीख रहे थे एग्जांपल। हुआ ऐसा, हुआ ऐसा कि भैया जो शूज डिपार्टमेंट से मैंने फोन किया, बोला कि यार नीचे ग्राहक आए हुए हैं, एक काम करो ए, दो चार पीसेस नीचे भिजवा दो। तो इस डिपार्टमेंट ने क्या करा, इसको भेज दिया पांच हजार रुपए का सामान। तो अल्टीमेटली अगर आप देखो, या तो ये सामान वापसी आ जाए तो कोई बात वाली बात नहीं है, ये सामान वापसी नहीं आया, यहीं से बिक के चला गया। तो अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस निकालेंगे तो माना जाएगा इस डिपार्टमेंट ने इसको ट्रांसफर कर दिया और इस डिपार्टमेंट के लिए एक तरीके से काइंड ऑफ क्या है ये सेल्स है, और इस डिपार्टमेंट के लिए काइंड ऑफ क्या माना जाएगा, परचेज मानेगा। तो हम ऐसे ट्रीटमेंट करेंगे। जब एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को ट्रांसफर कर देता है ना, तो जो ट्रांसफर कर रहा है वो तो सेल्स रिकॉर्ड कर लेगा और जो ले रहा है वो क्या रिकॉर्ड कर लेगा, परचेज रिकॉर्ड कर लेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे इसने बोला हुआ है कि सर यहाँ पे गुड्स ट्रांसफर हुआ पांच हजार, जो कि आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो ठीक है हम अलग से लिख लेंगे। कहता है जर्नल सैलरी, जर्नल सैलरी क्या यहाँ पे कोई सैलरी जर्नल है क्या? तो कहता है general salary are to be allocated equally. कहता है जो जनरल सैलरी है जिसके बारे में नहीं बताया गया उस चीजों को हमें कैसे बांटना है, इक्वली। तो जनरल एक्सपेंस यहाँ पे दे रखा है, ये रहा, इसको बांटने के लिए बोला गया कैसे बांटो आप, एलोकेट का मतलब क्या होता है सर? एलोकेट मतलब होता है बांटना, अपोर्शनमेंट मतलब होता है बांटना। ये दो शब्द आएंगे यहाँ पे बार बार, जो कंफ्यूज नहीं होना है। तो जनरल सैलरी का मतलब सही दो जनरल के बारे में बता दिया गया, इसको बराबर बांटना, तो ए का खर्चा बी का खर्चा आराम से निकाला जा सकता है। कहता है allocate carriage inward and discount receive on the आपका सूटेबल बेसिस। कहता है भैया जो कैरिज इनवर्ड है और डिस्काउंट रिसीव है, यानी ये अपने आप दिमाग से लगाइए कि किस पे बटना चाहिए। तो बड़ी सीधी सी बात है, कैरिज इनवर्ड खरीदने पे लगाए तो परचेज के रेशियो में बांट देंगे। डिस्काउंट रिसीव, डिस्काउंट रिसीव भी खरीदने पे लगा होगा, क्योंकि डिस्काउंट कब मिलेगा, जब हम सामान को खरीदेंगे, तो वो भी उसी रेशियो में बांट देंगे। तो मेरे हिसाब से ये वाला दोनों पार्ट ना किसमें बट जाना चाहिए, परचेज के रेशियो में, परचेज रेशियो में। परचेज का रेशियो क्या निकलेगा सर, ये दे रखा है आपको परचेज, इन दोनों को रेशियो में डिवाइड करके बांट देंगे हम, ठीक है। आगे कहता है the area occupy in the ratio three is to two, यानी सर रेंट एरिया किससे रिलेटेड है, रेंट से रिलेटेड है। यहाँ पे रेंट देखो आपको कॉमन गिवन है, तो यानी रेंट का जितना एरिया जो डिपार्टमेंट ऑक्यूपाई कर रहा होगा उसका उतना रेंट दे देंगे, तो रेंट इसमें बढ़ जाएगा। कहता है insurance premium for comprehensive policy allocation being the आपका इनकन्वीनियंट, मतलब कहता है इंश्योरेंस जो लिया है पूरे का लिया, इसको बांटना पॉसिबल ही नहीं है, आप नहीं बांट सकते, ये कंप्रेहेंसिव का मतलब बहुत डिटेल चला जाएगा ये तो। तो ऐसे सिचुएशन में इसको बांटना पॉसिबल नहीं है तो हम कहां उठा के ले जाएंगे इसको, general profit and loss account में, ठीक है। कहता है closing stock to department were, A का दे दिया आपको और बी का दे दिया, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक नहीं था नीचे दे दिया। तो नॉर्मली आपको पता है क्लोजिंग स्टॉक ट्रेडिंग के बाय साइड में जाता है और एक बैलेंस शीट के एसेट्स में, बैलेंस शीट आपसे पूछा नहीं जाएगा यहाँ पे। आगे कहता है allocation of the advertisement and general expense and discount allowed in the ratio of sales. तो कुछ चीजों के बारे में बता दिया कि इसको किस रेशियो में बांटना है सर, सेल्स के रेशियो में बांटना है। अब देखा जाए तो हमारे पास किस किस के जानकारी नहीं है सर। एक हमारे पास जर्नल एक्सपेंस की, जर्नल के बारे में बता दिया, रेंट के बारे में बता दिया, एडवर्टीजमेंट के बारे में बता दिया, इंश्योरेंस बोलता है भैया ये तो बट ही नहीं सकता, जर्नल एक्सपेंस भी बता दिया, डिस्काउंट अलाउड नहीं बताया, डिस्काउंट अलाउड बताया नहीं, अलाउ सबसे नीचे वाले में, हाँ इसमें भी बता दिया, अकाउंटिंग चार्ज भी नहीं बताया इसने। तो जिस चीज के बारे में नहीं बताया that is going to the general profit and loss account, जो कि लास्ट में जिसके बारे में बता दिया उसके हिसाब से कर देंगे। तो बड़ी सीधी सी बात है। तो यहां पे अब देखा जाए तो मैं एक अकाउंट कॉमन बनाऊंगा और एग्जाम में यही फॉर्मेट ही है, ऐसा नहीं कि हम दो बार बनाएंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। अभी पढ़ेंगे दोबारा कर लेंगे। दो हो गया, तीन हो गया, एक दो, चलिए परफेक्ट, ये बना लिया हमने। ऊपर क्या नाम लिखेंगे सर? ऊपर नाम लिखेंगे departmental Trading and profit and loss account, ठीक है। एक हो गया ए, एक हो गया बी, और इधर रखेंगे ए बी और टोटल पर्टिकुलर। चलिए सर, पहले हमें ओपनिंग स्टॉक देता है तो हम यहां लिख लें ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक दे रहा है तो हम लिख लेंगे opening stock. Sir opening stock A का दे दिया इसने 15,200 और बी का दे दिया 10,800। इसके बाद आ जाते हैं परचेज, तो परचेज भी इधर आएगा। अब परचेज में देखेंगे ना तो इसका रिटर्न बाय साइड में गिवन है आपको, परचेज रिटर्न। तो पहले एक ही डिजिट होता था तो अंदर लिख के हम दे देते थे, अब दो डिजिट है हमारे पास, आप देख पा रहे होगे। तो यहाँ पे एक बार में करना पॉसिबल नहीं है, तो इसको हम ऐसा कर लेते हैं, इसको हम कहीं अलग से वर्किंग नोट मान के करके कर लेते हैं। मान लो मैं यहीं पे कर देता हूं इसको कि भैया परचेज ए का परचेज है और बी का परचेज है, बी का परचेज, तो सर ए का परचेज जो है वो है 75 100 और बी का परचेज जो है वो है 69 800। इसमें से रिटर्न इसका माइनस कर देंगे, इसमें से इसका रिटर्न माइनस कर देंगे, इसका रिटर्न 800 माइनस होगा तो बचेगा 69,000 और इसमें से 1100 माइनस हो जाएगा तो कितना बच जाएगा ये 74,000। क्लियर है ये? तो मैं इसको कहीं और भी करके फिर यहाँ कर लूँ तो ज्यादा बेटर है। बाकी आप यहाँ करना चाहते हो तो सर यहाँ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। अलग से परचेज रिटर्न माइनस में दिखाना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मेरा आ जाएगा 74,000 और यहाँ पे आ जाएगा 69,000। टोटल में भी साथ के साथ लेके चलते हैं, टोटल में कैसे लिखा जाएगा।
डायरेक्ट ही लिख देंगे परचेज रिटर्न या एंट्री।
परचेज रिटर्न किधर लिखोगे आप?
नहीं भैया एंट्री नहीं करेंगे तो गलत नहीं जाएगा।
परचेज रिटर्न तो कर तो दिया मैंने,
नहीं आपने सिर्फ माइनस करके लिख दिया पर उसको परचेज रिटर्न लिखा नहीं।
रिटर्न तो माइनस।
तो माइनस हो गया तो दिखाई दिया मैंने, वो तो वर्किंग नोट में दिखा तो रहे हैं यहाँ पे साइड में उनको। मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं कि परचेज रिटर्न शो होगा तभी सही होगा। 26,000 इसका टोटल एक तैतालीस। चलिए आगे चलते हैं, carriage inward to carriage. Sir carriage inward का टोटल बता दिया 26 28 60 बता दिया है ना। अब इसको बताया कि भैया इसको किस रेशियो में बांटना है, अपने सूझबूझ से बांटिए आप। कहता है कि यहाँ पे आ, जैसे कि इसने बता दिया कि कहाँ कौन सी लाइन था हमारा कैरेज इनवर्ड, ये कहता है allocate carriage inward and discount receive on suitable basis, यानी अपने दिमाग से बांट लीजिए। तो चलिए हम इसे बाद में बांट लेंगे, जैसे देखेंगे सारी चीजें बन जाए। इसके बाद कहता है रेंट एंड रेट्स, तो आपको पता है कि rent and rates P and L का पार्ट होता है, तो हम ट्रेडिंग अकाउंट कुछ यहीं तक रखने वाले हैं, यहां तक ट्रेडिंग अकाउंट है। और रेंट एंड रेट्स, तो रेंट यहां पे आ जाएगा, तो रेंट टोटल जो है हमें गिवन वो छह हजार है। अब छह हजार जनरल रह गया, अभी जनरल भी लिख लेंगे, ठीक है। छह हजार रेंट को बोला गया थ्री टू टू में बांटना है, तो छह हजार डिवाइडेड बाय फाइव इंटू में थ्री, छत्तीस सौ और टू, तो थ्री टू टू, तो चौबीस सौ इसके हिस्से में आ गया और छत्तीस सौ इसके। मैं मान के चल रहा हूं आपको रेशियो तो बांटना आता होगा, कैसे बांटेंगे, बड़ी सीधी सी बात है। अब जनरल एक्सपेंस को ले लेते हैं। General expense, sir general expense अगर ध्यान से देखो ना तो जनरल एक्सपेंस कहता है जनरल सैलरी कह दिया, सैलरी वर्ड काट देता हूं, बस जनरल लिख देता हूं, ठीक है। एलोकेट इक्वली, तो हमारा टोटल है ग्यारह हजार छह सौ, इस ग्यारह हजार छह सौ को डिवाइडेड बाय fifty eight hundred, fifty eight hundred. इसके बाद आ जाते हैं एडवर्टीजमेंट, ठीक है सर। एडवर्टीजमेंट टोटल दे रखा है इन्होंने कितना, एटी वन हंड्रेड। अब एटी वन हंड्रेड को कैसे बांटा जाए, सवाल में नीचे कहता है कि एलोकेट एडवर्टीजमेंट जनरल एक्सपेंस और discount allowed in the ratio of sales. तो सेल्स का रेशियो क्या है पहले इधर लिख लेते हैं, बाय सेल्स। तो सेल्स हमें दे रखा है कितना सर, ए का एक लाख और इसका अस्सी हजार, टोटल हो गया एक अस्सी हो गया। तो यानी अगर देखा जाए इसका रेशियो निकाला जाए तो टेन इस टू एट हो जाता है, और काट दे तो ये कितने में कट जाएगा, फोर इस टू फाइव, यही रेशियो होगा। तो फाइव इस टू इसको बांट देते हैं हम, मैं हालांकि इसे हटा दूंगा बाद में, पांच इंटू में सॉरी नौ, इक्यासी सौ डिवाइडेड बाय नाइन इंटू में फाइव, पैंतालीस सौ और फोर छत्तीस सौ। इसके बाद आ जाते हैं हम किस पे, इंश्योरेंस पे। इंश्योरेंस पता ही नहीं चल पा रहा कहाँ जाएगा, तो इस पे मैंने वैसे ही अलग से हाईलाइट करा हुआ है। जनरल एक्सपेंस ये भी यहीं बटेगा। जनरल एक्सपेंस टोटल जो है जनरल एक्सपेंस वो है हमारा फिफ्टी, और उसका भी रेशियो सेम ही रहने वाला है, fifty four hundred divided by nine into में फाइव, यानी तीन हजार और तीन हजार फोर, चौबीस सौ। जनरल एक्सपेंस के बाद डिस्काउंट अलाउड, डिस्काउंट अलाउड को भी सवाल में बोला हुआ है नहीं बोला हुआ देख लेते हैं। तो लास्ट में बोला हुआ है कि डिस्काउंट अलाउड भी ऐसे ही बटेगा, और नहीं भी बोलता तो ऑब्वियस है कि सेल्स रेशो में ही जाता है ये, क्योंकि डिस्काउंट सेल्स पे ही दिया जा रहा है ये अठारह सौ। तो अठारह सौ डिवाइडेड बाय नाइन इंटू में फाइव, एक हजार और आठ सौ, ठीक है। डिस्काउंट अलाउड के बाद है अकाउंटिंग चार्ज, सर इस पे भी हमने मार्क कर रखा है, पता नहीं चल रहा है, ठीक है। बाय साइड में आ जाते हैं, बाय साइड में हमें क्या मिलता है, discount receive, by discount रिसीव। सर टोटल दे रखा है डिस्काउंट रिसीव, वो कितना है हमारा? तेरह, सॉरी चौदह सौ तीस। ठीक है, अब एक एक करके फिर से हम अगेन एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? तो बड़ा सिंपल सा है, ये सवाल एग्जाम में आता है तो मेरे हिसाब से तो ब्रांच से इजी बनता है, बस इसमें एक दो एडजस्टमेंट है जो कि स्टॉक ट्रांसफर का एडजस्टमेंट है वो हम सीखेंगे। तो इस सवाल में तो नहीं है, वो अलग से सवाल करेंगे तो उसमें अभी सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट आपका बिल्डअप हो जाएगा इसमें बिल्कुल। चलिए अब आ जाते हैं हम, इसको रेशियो में बांटना है सर, इसको भी परचेज रेशियो में, इसको भी इस रेशियो में, और परचेज हमारा कितना है seventy four is to sixty nine, यही रेशियो है हमारा seventy four is to sixty seventy five है।
seventy हाँ भैया सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव
अच्छा हाँ हाँ, एक चीज और ध्यान रखना, क्योंकि आप परचेज रिटर्न तो बाद में करते हो जाके, है ना, तो आपको ग्रॉस परचेज में हमेशा लेना है, ये डिस्काउंट भी ग्रॉस पे ही मिला होगा आपको। तो 75, 100 और 69, 800, तो ये आपको दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, तो आप इसका हो गया सात सौ इक्यावन इस टू सिक्स नाइन्टी एट। आप बैठ काटना चाहे तो और भी काट सकते हैं। मैं कैलकुलेटर पे सीधे तरीके से करना बता दूं आपको, करना क्या है, कैलकुलेटर जिसके पास है पहले इन दोनों डिजिट को जोड़ लीजिए, जैसे सात सौ इक्यावन प्लस में छः सौ अट्ठानवे, इन दोनों डिजिट को जोड़ लीजिए जो बनता है चौदह सौ, चौदह सौ उनचास, ताकि आसानी हो जाए। अब मुझे 2860 बांटना है, तो मुझे क्या करना है, पहले टाइप करना है 2860, उसको डिवाइड का बटन प्रेस करना है और करना है चौदह फोर फोर नाइन, ठीक है। उसके बाद सिर्फ एक बार सिंपली मल्टीप्लाई का बटन प्रेस कर देना है, डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई का बटन प्रेस कर देना है। तो मैं दोबारा स्टेप बोल रहा हूं आपको। सबसे पहले मैंने क्या करा, इन दोनों का टोटल कर लिया और किसको बांटना है इसको, और इसके डिवाइडेड बाई ये करा, फिर मल्टीप्लाई। अब मल्टीप्लाई में क्या है सात सौ इक्यावन, तो बस मुझे सात सौ इक्यावन और इक्वल टू प्रेस करना है, ऑटोमेटिकली वो डिजिट ले लेगा। एक सेकेंड, अट्ठाईस सौ साठ, अट्ठाईस सौ साठ डिवाइडेड बाई चौदह सौ उनचास इंटू, अब हमें क्या करना है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किससे करना है सर, सात सौ इक्यावन, सात सौ इक्यावन के बाद इक्वल टू जैसे ही प्रेस करोगे ऑटोमेटिकली वो डिजिट लेगा। तो कितना आ गया सर, चौदह सौ बयासी आ गया ये। अब सर हमें कुछ डिलीट नहीं करना है कैलकुलेटर पे, इसे टू बी कंटिन्यू करना है। अब अगला क्या है छह सौ अट्ठानवे, बस सिक्स नाइनटी एट करके इक्वल टू करो, ऑटोमेटिकली वो आ जाएगा, बार बार करने की जरूरत नहीं है। तो ये आ गया तेरह सौ सतहत्तर, तेरह सौ अठहत्तर आ गया ऑलमोस्ट। तो सिंपल सी बात है, अब आपको कोई भी रेशियो निकालना हो, आप बार बार डिवाइड नहीं करोगे उसको। आप क्या करोगे, अगर मुझे यहाँ पे 500 रेशियो होता तो सिर्फ मैं 500 प्लस करता और इक्वल टू करता, तो वो उसके हिसाब से वो प्रपोर्शनेट करता जाएगा। यानी सिर्फ आपको एक बार अमाउंट चाहिए और डिवाइड का टोटल चाहिए और इनटू करके इक्वल टू करके जितने मर्जी जा सकते हो। चलो दूसरे का भी करके देख लेते हैं। फिर से ये है 1430, मैंने लिखा 1430 डिवाइड कर दिया मैंने चौदह सौ उनचास, ठीक है, उसके बाद इनटू कर दिया हमने, पहले डिवाइड इनटू। अब मुझे पहला रेशियो क्या चाहिए सात सौ इक्यावन, तो सात सौ इक्यावन और इक्वल टू करना है आपने, इनटू नहीं दबाना है, इक्वल टू करना है, तो 741 आ गया। अब हमें कुछ नहीं करना। अब दूसरा रेशियो क्या है हमारा 698, तो 698 करके इक्वल टू करना है, वो ऑटोमेटिकली ले लेगा, तो ये आ गया छह सौ नवासी।
ठीक है, तो ये आप फॉलो कर सकते हो। जिन बच्चों को समझ में नहीं आया बार बार उस वीडियो को देख के रिपीट कर सकते हैं उस चीजों को, ठीक है। अब हम एडजस्टमेंट देख लेते हैं, दोनों चीजें भी बांट दी, अब एडजस्टमेंट देख लेते हैं। एडजस्टमेंट की अगर हम बात करें तो सबसे पहला है गुड्स ट्रांसफर। तो गुड्स ट्रांसफर किसने किया है? ए टू बी किया है। तो ए ने किसको किया है? बी को किया है। तो ए के लिए माना जाएगा ट्रांसफर, गुड्स ट्रांसफर, ए ने ट्रांसफर किया है तो सेल साइड में जाएगा। तो ए ने किसको किया है? बी को, तो ए के लिए सेल्स माना जाएगा पांच हजार और टू माना जाएगा गुड्स ट्रांसफर हुआ किससे? बी के लिए परचेज माना जाएगा पांच हजार। पहले ये देखिए पहला एडजस्टमेंट जो ट्रांसफर वाला था, मैंने बताया था एक के लिए परचेज होगा तो एक के लिए सेल्स होगा। जिसने ट्रांसफर किया वो तो सेल कर रहा है और जिसने लिया है वो परचेज कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आ गया पहला एडजस्टमेंट हमने कर लिया, डन। अंदर की सारी बातें हम पहले ही लिख चुके हैं, बस जर्नल वाला रहता है। पहला एडजस्टमेंट डन, जनरल एक्सपेंस भी हमारा हो गया डन, एलोकेशन ये भी हो चुका है, एरिया ऑक्यूपाई हो चुका है, इंश्योरेंस को हम बाद में लेंगे, क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है जो नहीं लिया अभी, तो by closing stock. Sir closing stock कितने कितने हमारा? ए का सत्रह आठ सौ और बी का पंद्रह छह सौ, तो ये टोटल इसका यही आना है पांच हजार, और इसका टोटल देख लेते हैं क्या आता है, सत्रह आठ सौ प्लस में पंद्रह छह सौ, तैंतीस चार सौ, ठीक है सर, इसका टोटल भी पांच हजार ही आना है। यहां तक क्लियर है। अब यहां से निकाल लेते हैं, बड़ी सीधी सी बात है, जीपी निकाल लेते हैं, और तो कुछ रह नहीं गया हमारा, एलोकेशन एडवर्टीजमेंट भी कर दिया, तो एक लाख प्लस पांच हजार प्लस सत्रह आठ सौ, ये आ गया एक बाईस, एक बाईस आठ सौ, और यही आ जाएगा इधर एक बाईस आठ सौ, माइनस कर देते हैं पंद्रह दो सौ माइनस सेवेंटी फोर थाउजेंड और माइनस चौदह सौ बयासी, ये आ गया बत्तीस एक सौ अठारह, ये आ गया बत्तीस एक सौ अठारह अप्रॉक्स। तो टू जीपी लिख दिया बत्तीस एक सौ अठारह। अब यहाँ पे जब मैंने आंसर भी लिखा हुआ है तो आंसर देखेंगे बत्तीस एक सौ बीस, वो राउंड फिगर में, तो उस पर नहीं जाना, चार पांच रुपए का पॉइंट में तो फर्क आएगा ही आएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं दूसरे डिपार्टमेंट का। सर दूसरे डिपार्टमेंट का क्या होगा? अस्सी हजार पंद्रह छः सौ, ये आ गया पचानवे छः सौ, पचानवे छः सौ, पचानवे छः सौ और माइनस कर देते हैं सर दस आठ सौ, दस आठ सौ minus sixty nine thousand minus तेरह सौ अठहत्तर माइनस पाँच हजार। सर ये आ गया चौरानवे सौ बाईस, ये बीस आ रहा होगा, इसका बाईस आ रहा है तो उधर बीस आ रहा है। अब आपको इसका भी टोटल करना है सर, एक अस्सी पाँच हजार तैंतीस सौ तैंतीस चार सौ, थोड़ा कैलकुलेटिव पार्ट बढ़ जाता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इक्कीस चौरासी सौ माइनस छब्बीस हजार माइनस चौदह माइनस अट्ठाईस सौ साठ, माइनस पाँच हज़ार, इकतालीस पाँच सौ चालीस, ठीक है। अब आ जाते हैं सर यहाँ बाय साइड में, बाय लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट, वही सिंपल सा प्रोसेस आप देखो, ट्रेडिंग अकाउंट ही है, one twenty two eight hundred, ninety five six hundred और इक्कीस चौरासी सौ, ठीक है। अब सर यहां तक हम निकालेंगे एक और प्रॉफिट, हाँ
टोटल
किसका टोटल, अच्छा यहां तक क्या निकालेंगे हम, एक और प्रॉफिट निकालेंगे, इसका टोटल है इकतालीस पाँच सौ चालीस,
बी का भी ऐसे ही है।
बी का भी और ए का भी।
बी का भी यही टोटल लिख दिया मैंने, अच्छा जीपी लिखना था सर, इकतीस बत्तीस एक सौ अठारह चौरानवे सौ बाईस, ठीक है।
हाँ।
अब तो अगर देखा जाए ना तो अब हमारा एक और सेगमेंट डिवाइड होगा, बस फर्क ये रहेगा, इसके बाद भी एक प्रॉफिट निकलेगा, इसके बाद एक फाइनल प्रॉफिट निकलेगा, वो उसे बोलेंगे जर्नल पी एंड एल, जिस चीज को हम यहाँ बांट नहीं पाए थे, ठीक है ना। तो जिसको यहाँ बांट नहीं पाए थे उसको एक और स्टेप हम आगे ले जाएंगे, बस ये कहानी है इसके अंदर थोड़ा सा अलग पुराने से। तो यहाँ पे देखोगे ना तो जरूरी नहीं है दोनों साइड से प्रॉफिट ही आए, कहीं से प्रॉफिट कहीं से लॉस आएगा। बत्तीस एक सौ अठारह प्लस सात सौ इकतालीस, तो ये आ गया हमारा बत्तीस आठ सौ नवासी। और इधर टोटल अगर हम देखें तो टोटल कितना आ रहा है, आ, तो सर प्रॉफिट ही आएगा बत्तीस आठ सौ उनसठ, thirty two eight five nine, और टू यहाँ पे आएगा नेट प्रॉफिट, और नेट प्रॉफिट देखा जाए तो minus thirty six hundred, fifty eight hundred, forty five hundred, three thousand and one thousand. तो सर ये आ रहा है फोर्टीन नाइन फाइव नाइन। एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं, थ्री टू फाइव नाइन सही है, लिख रखा है इधर, अच्छा निकाल लिया, ठीक है ना। चलो ये तो फाइनल नेट प्रॉफिट और नेट लॉस दे रहा है, जिसको हम अभी देख लेंगे। दूसरे वाले का ना टोटल इधर का ज्यादा है, देखो इधर सिर्फ 94 और 6 यानी 10,000 के अप्रोक्स है, और यहाँ 10,000 तो ऐसे ही बन रहा है यहाँ पे, तो ये टोटल ज्यादा है। तो 2400, 2400, 5800, 3600, 2400 और 800, 15,000, 15,000। अब इसका इधर आ रहा है तो इधर क्या लिखेंगे, by loss, net loss. Net हालांकि वर्ड मैं बाद में चेंज कर दूंगा, अभी मैं लिख रहा हूं ताकि आपको आदत है कि जीपी से एनपी पे जाते हैं तो इसलिए नेट, बाकी इसका हम सिर्फ लॉस भी लिख सकते हैं जो कि ट्रांसफर होगा हमारा कहाँ पे, जर्नल पी एंड एल में। तो माइनस में nine four double two minus six eight nine, एक मिनट, ये पंद्रह हज़ार माइनस में nine four double two minus में सिक्स एट नाइन, ये आ गया four eight four double eight nine. अब हम एक जर्नली निकालेंगे, ठीक है ना, टोटल करके निकालने वाले हैं। टोटल निकालेंगे तो सर टोटल में क्या आएगा, देखो ये लॉस यहाँ पे है और फायदा, तो फायदा ज़्यादा है तो मेरे हिसाब से तो फायदे का ही ज़्यादा आने वाला है। इकतालीस पाँच सौ चालीस, इकतालीस पाँच सौ चालीस, इकतालीस पाँच सौ चालीस, और इधर माइनस करें छः हज़ार, ग्यारह छः सौ, इक्यासी सौ, चौवन सौ, ये आ गया एट सिक्स, क्या हो गया eight six four zero. Net profit हमारा ए का दे रखा है, बी का दे रखा है, नेट प्रॉफिट ये किसका है फाइव नाइन, लॉस तेरह तीन सौ नब्बे का, नेट लॉस तेरह तीन सौ नब्बे का है, total net loss eight nine three zero. कुछ रह गया क्या?
चौदह सौ तीस प्लस नहीं हुआ।
क्या
चौदह तीस कह रहा प्लस नहीं हुआ।
चौदह तीस कौन सा ये? अच्छा five forty, forty one five forty, ये आ गया बयालीस, बयालीस माइनस छः हज़ार। बस टोटलिंग आप एक बार ध्यान देख देना, क्योंकि मैं तो करता रहता हूँ, कभी भी कई बार गलत भी हो जाए। ये आ गया टेन जीरो। अब बाय साइड में आ जाएगा, मुझे कुछ आइटम लग रहा है मिसिंग कर दिया हमने, डिस्काउंट रिसीव ले लिया हमने, डिस्काउंट अलाउड ले लिया, वो भी ले लिया, जीपी हमारा बत्तीस एक सौ बीस ठीक था, चौरानवे बाईस ठीक था, नेट प्रॉफिट है हमारा ए का उनसठ साठ और बी का लॉस है तेरह नब्बे, उनसठ साठ। ए का नेट प्रॉफिट कितना है हमारा, नेट प्रॉफिट ए का ज़्यादा क्यों आ रहा है? ये टोटल ठीक से कर लेते हैं, बत्तीस एक सौ अठारह प्लस सात सौ इकतालीस, बत्तीस आठ सौ उनसठ माइनस छत्तीस सौ माइनस अट्ठावन सौ माइनस पैंतालीस सौ माइनस तीन हज़ार माइनस एक हज़ार। शायद ये हो सकता है कि जीएल के डालने के बाद का प्रॉफिट दिखा रहा हूं। चलिए बाय, यहां पे क्या लिखोगे आप, by net profit. Sir net profit कितना है चौदह नाइन फाइव नाइन, और लॉस इधर आ जाएगा टू नेट लॉस, नेट लॉस किसमें आएगा? बी में। और बी में क्या आ रहा है हमारा? फोर एट एट नाइन। अब फाइनली देखा जाए तो नेट प्रॉफिट ही आ रहा है ये निकल के one double zero seven zero. अब कुछ खर्चे जो है ना, कुछ खर्चे जो है वो हमें यहाँ डालने हैं, जो इस पे दो पे स्टार लगाए, जिसके बारे में हमें पता ही नहीं चल रहा कि भैया ये है किसका, है ना, ये पता ही नहीं चल रहा कि है किसका। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, जैसे कि आपका क्या था पहला खर्चा, पहला खर्चा था आपका इंश्योरेंस, इंश्योरेंस, तो हमें सिर्फ टोटल वाले में लिखना है। तो ये टोटल कितना आ रहा है, एक हजार है ना, एक हजार बस, क्योंकि इन दोनों में तो बट नहीं सकता ये, तो फाइनली ये। और इस वाले अकाउंट को नीचे वाले को ना आप चाहो सेपरेटली बनाना तो सेपरेटली भी बना सकते हो। वहां पे जब सेपरेटली बनाओगे ना तो सिर्फ ये प्रॉफिट लेके जाना है वहां पे, दोनों नहीं लेके जाना। और टू, इसके बाद एक और खर्चा कौन सा था हमारा, अकाउंटिंग चार्ज, चार्ज वो कितना है हमारा, पाँच सौ रुपये। तो चलिए अब फाइनल नेट प्रॉफिट निकलेगा। अब देखो सिंपल सी बात है, अब हमें पता चल गया कि भैया डिपार्टमेंट बी जो है ना उसमें फायदा नहीं मिल रहा और डिपार्टमेंट बी को हमें बंद करने में फायदा है। तो ये अकाउंटिंग सिर्फ हमें जनरल में बताऊं तो यही सिखाता है किस डिपार्टमेंट को हमें ऑपरेट करते रहना चाहिए और किस डिपार्टमेंट को बंद कर देना चाहिए। तो यहाँ पे देखा जाए ten zero one seven zero एक हज़ार माइनस पंद्रह सौ, तो ये आ रहा है पिछहत्तर सत्तर। नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है, टोटल नेट लॉस आ रहा है। कहीं ना कहीं मेरे को यहाँ पे गड़बड़ी लग रही है, बांटने में एलोकेशन तो ठीक है ना, एक बार चेक कर लीजिए आप। बी का नेट प्रॉफिट ए का कम है, लॉस ज़्यादा है, ठीक है। लॉस कितना है, ए का तो लॉस ज़्यादा आ रहा है, कम आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है अट्ठावन सौ, अट्ठावन सौ, पैंतालीस, छत्तीस। ये कहीं रेशो मैंने गलत तो नहीं ले लिया, तीन हज़ार, चौबीस सौ, दस, आठ सौ, ये तो ठीक है, और कुछ रह तो नहीं गया।
ये हो सकता है नेट परचेज में लेना हो।
ये सैलरी रह गया लेना नौ हज़ार, और ये ये रह गया ना देखो, ठीक है, ये भूल गए हम, ठीक है। अब सारा एक्यूरेट आ जाएगा, कोई बात नहीं, वो हो गया तो हो गया, अब कर लेंगे। ये सब गलत हुआ, इसको मिटा ही देते हैं, ये भी अलग आएगा, ये भी अलग है। तो मेरा मेन मोटिव पता ही क्या था आपको समझाना, जो कि आपको समझ में आना चाहिए। तो अब बात कर लेते हैं हम प्रॉफिट का। तो अब प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा आ रहा था, बत्तीस एक सौ अठारह प्लस में सात सौ इकतालीस, बत्तीस आठ सौ नवासी, सॉरी बत्तीस एट फाइव नाइन Thirty two eight five nine minus nine thousand thirty six hundred एक हज़ार फिफ्टी नाइन फिफ्टी नाइन दो बार आ रहा है। हाँ ठीक है, अब ठीक है, वो एक पॉइंट रह गया था। अब लॉस भी बढ़ जाएगा ना, यही कह रहा हूँ कि लॉस कैसा है, क्योंकि गड़बड़ी तो की नहीं हमने। तेईस पाँच सौ माइनस ये आ गया तेरह थ्री एट नाइन। अब टोटलिटी में चेक कर लें तो सर टोटलिटी में ये भी अलग आ जाएगा, आठ सत्रह पाँच सौ है ना, तो अब लॉस ही आएगा ग्यारह पचास चार सौ माइनस इकतालीस पाँच सौ चालीस माइनस चौदह सौ तीस, चौहत्तर तीस का अब एग्जैक्ट मैच हो रहा है, चौहत्तर तीस तीस, ठीक है, अब हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे देखा जाए तो लॉस आ गया थर्टीन थर्टीन एट नाइन और यहाँ पे सेवन फोर नहीं नहीं सेवन फोर टोटल में सेवन फोर थ्री जीरो और बाय प्रॉफिट, इसका प्रॉफिट कितना आ रहा था फाइव नाइन फाइव नाइन। अब टोटल के ऊपर हमें चलना है, सिर्फ सिर्फ टोटल पे चलना है। चौहत्तर तीस, चौहत्तर तीस, चौहत्तर तीस, नहीं खर्चे तो लिखे ही नहीं, कितने कितने खर्चे थे इंश्योरेंस, हजार और पाँच सौ, ये आ गया एट नाइन थ्री जीरो और ये आ गया एट नाइन थ्री जीरो और नेट लॉस जो आया एट नाइन थ्री जीरो, ये एक्यूमुलेटेड लॉस है जो कि आपका लास्ट में यहाँ पे शो हो रहा है। तो एक ये क्वेश्चन था जिससे आपका बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट तो बिल्डअप हो गया। सर लाइव सेशन में अब अब टू आवर की क्लास अपलोड है, वो शायद ना कई बार टेक्निकल एरर रह जाता है, मैं यहाँ से एंड भी कर देता हूँ तो हो जाता है, उसके बाद का ब्लैंक दिख रहा होगा, आज उसे मैं कट करा के सही कर दूंगा। ठीक है, बताइए यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट? नेट प्रॉफिट है तो प्रॉफिट ही था इसका,
नहीं भैया उसका टोटल का।
ये नेट लॉस इधर है, लॉस इधर आ गया, एक्यूमुलेटेड लॉस ही था हमारा टोटल। और मेरे से कोई डिसीजन मेकिंग पूछे ना तो मैं सिंपली बोलूँगा भाई इसका एक काम करते हैं, हम बी वाले स्टोर को ना अगर ऐसा ही चलता रहा तो बी वाले स्टोर से हमें ज़्यादा नुकसान है, इसे बंद कर दो। अब कुछ भी हो सकता है, बी स्टोर इस सवाल में नहीं दिया, कुछ भी हो सकता है।
आ सकता है बस अभी कोई कि इसके आगे क्या करना है।
नहीं नहीं वो नहीं पूछा जाएगा, आपको सिंपल एक सवाल देगा और जहाँ तक चांसेस ज़्यादा मुझे लगता है बनता है ब्रांच और departmental में चॉइस आ जाए, लेकिन हम चॉइस के ऊपर बिल्कुल भी नहीं जाएँगे, हम सारे क्वेश्चंस करके जाएँगे। फर्स्ट टाइम आपका पेपर आएगा, कैसा पैटर्न आता है कुछ नहीं पता, हो सकता है कि सारा पेपर 30-40 नंबर का एमसीक्यू आ जाए आपका, ये भी पॉसिबल है, मैं पहले बोल दूँ। और उसके अंदर क्या होगा, एमसीक्यू केस स्टडी बेस, आजकल के जो सवाल बनते हैं ये पूरा सवाल दे दिया, point number one net profit बताइए, पॉइंट नंबर टू ग्रॉस प्रॉफिट बताइए, पॉइंट नंबर टू एक्सपेंस को किस रेशो में बांटा, कितना कितना एक्सपेंस आएगा, पॉइंट नंबर थ्री पूछ लेंगे, बताइए रेंट को कैसे बांटा गया। तो इसी, जब तक आपको ये नहीं आएगा तो वो भी नहीं कर पाओगे, उसी पॉइंट्स के सारे पॉइंट्स पूछ लेंगे दस बारह पॉइंट बना के। तो क्योंकि ट्रेंडिंग में ये भी चल रहा है कि वो क्या करते हैं, एक पूरा सवाल दे देते हैं ये, और इसमें से पॉइंट दे देते हैं, अगर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है तो पंद्रह पॉइंट दे देंगे आपको और पूछ लेंगे कि हर एक पॉइंट का आंसर दीजिए। और अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट अगर उसने पूछ लिया, बताइए कि नेट प्रॉफिट क्या है, तो ये पंद्रह सवाल जो है उसके लिए आपको पूरा क्वेश्चन करना ही करना पड़ेगा, उसके बिना तो हो ही नहीं सकता। यानी अगर आपको पूरा फुल फ्लैश क्वेश्चन आता है ना, तो एग्जामिनर एनीथिंग आस्क, कुछ भी पूछ ले, आपका एमसीक्यू पूछ ले, फिल इन द ब्लैंक्स पूछ ले, कुछ भी पूछ ले, आप हर चीज का आंसर वहाँ पे दे सकते हो। लेकिन आप सिर्फ एमसीक्यू बेस पे चलते हो तो पूरा क्वेश्चन कभी सॉल्व नहीं कर पाओगे उस सिचुएशन में। तो ये एक तरीके से आप सीख रहे हो, कैसा भी क्वेश्चन पूछ ले आप उसका आंसर कर दोगे। एमसीक्यू पूछता है वो दे दोगे, आपसे फिल इन द ब्लैंक्स पूछ ले पूरा अकाउंट देके वो भी कर दोगे आप, तो सारी चीजें किया जा सकता है। Sir inventory chapter class upload, inventory chapter कर दिया है, अभी अभी करवाया है अपलोड, शायद उसमें कुछ मिसिंग रह गया था कि डिलीट हो गया था वहाँ से, तो मैंने अभी अपलोड करा दिया इन्वेंट्री चैप्टर पूरा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं पे एंडिंग करेंगे। अगली क्लास यानी तीन क्लास में इसके लिए लेके चलूँगा, तीन क्लास में ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, यानी एक कल क्लास है और संडे वाले दिन ये चैप्टर को क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। इसके बाद हम स्टार्ट कर लेंगे कुछ थ्योरी वाला पोर्शन और एक सिंगल एंट्री वाला जो चैप्टर है ना, जो बोल रहे हैं आएगा नहीं आएगा, होगा नहीं होगा, ये अनसर्टेनिटी बनी हुई है। तो मैं सिंगल एंट्री का भी कुछ एक पोर्शन करा दूँगा ताकि एग्जाम में आए तो उसे आप कर पाओ, सीधी सी बात है। क्योंकि आपका एग्जाम जो अकाउंट्स का जा रहा है वो मेरे ख्याल तीन मार्च को है, इकतीस मार्च को, तीन मार्च को है ना। तो तीन मार्च के हिसाब से देखा जाए तो आपके बिटवीन द पेपर होते रहेंगे, और छुट्टी भी है मेरे ख्याल दो दिन की छुट्टी है, कितने उसमें एक दिन की छुट्टी है, तो आप उसके अकॉर्डिंगली करते रहो इसको। बाकी मैं रिकॉर्डिंग करके भी डालता जाऊँगा, उसके हिसाब से आपका हो जाएगा ये। चलिए, किसी का कोई डाउट इसमें? चलिए ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास यानी कल।
तो चलिए, आज वाली क्लासेस जो है मैं एप्लीकेशन पे रिकॉर्डेड डालूँगा, क्लास नंबर टू departmental का। रीज़न ये है कि थोड़ा सा एप्लीकेशन में इशू है, कोई दिक्कत नहीं, अभी डल जाएगी, जैसे क्लास ओवर होगा। हमने departmental देख लिया था, departmental में ये देखा था कि एक व्यापारी, एक बिजनेसमैन क्या करता है कि अपनी दुकान के अंदर नंबर ऑफ वैरायटी रख लेता है, तो बहुत सारे वैरायटी रखने के बाद उसको प्रॉब्लम होने लगती है। जैसे ही उसको प्रॉब्लम होने लगती है तो सो that वो क्या करता है कि उसको अलग अलग कैटेगराइज वाइज कर देता है, जिसको हमने क्या नाम दे दिया, departmental. departmental के अंदर बड़ी सीधी सी बात थी कि भैया हर डिपार्टमेंट का हमें अलग अलग ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनाना होगा, जिससे रिलेटेड हमने कुछ एक कॉन्सेप्ट भी देख लिया था और क्या-क्या चीज़ें एलोकेशन कैसे होगा। एक सवाल हमने देखा, तो मैं हर बच्चों को बोलूँगा इस सवाल को कम से कम एक से एक बार तो ज़रूर देख के, बिना देखे करना है आपने, ताकि आपका ना एक स्मूथली हैंड फ्री हो जाएगा कि हाँ भैया ऐसे करना है सभी कामों में, ठीक है। <laughs> इसके बाद आगे हम बात करते हैं, sir prepare departmental trading and profit and loss account. उससे पहले हम एक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। एक ये भी क्वेश्चन आपकी किताब में नहीं है, किताब वाला क्वेश्चन इसके बाद करेंगे, आपकी बुक का क्वेश्चन इसके बाद में लेने वाले हैं। अब ना कई बार क्या होता है, नॉर्मली आप समझना बात को, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में आया था डिपार्टमेंट मान लेते हैं ए और एक मान लो डिपार्टमेंट हमारा है बी, दो डिपार्टमेंट हो गए डिपार्टमेंट ए और बी। ए ने क्या करा, कुछ गुड्स ट्रांसफर कर दिया, गुड्स को ट्रांसफर कर दिया। मान लेते हैं लेट्स अज्यूम कि हजार रुपए का इसने गुड्स ट्रांसफर किया और किसको ट्रांसफर किया, बी को। तो अगर मैं यहाँ पे ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस बनाऊंगा तो बड़ी सीधी सी बात है, जो ए है वो बोलेगा कि मैंने सेल कर दिया है, किसको कर दिया है, बी को। तो ए और बी, तो यहाँ पे गुड्स ट्रांसफर जो भी किया है इसने, तो गुड्स हमने यहाँ पे क्या करा, गुड्स को ट्रांसफर कर दिया। तो यहाँ पे किसने करा, ए ने बी को किया है, तो ए अपना सेल रिकॉर्ड कर लेगा हजार रुपए और बी लिख लेगा गुड्स को एज अ ट्रांसफर, कहाँ लिख लेगा, परचेज में बी लिख लेगा एज अ हजार रुपए। अगर ये सारा गुड्स बिक जाता है, मतलब कि ए जब बी ने ए से लिया अगर बिक गया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर यही गुड्स बिक नहीं पाया, अगर ये गुड्स नहीं बिक पाया तो इसका मतलब सर क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा ये। अब किसका क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा ये समझने वाली बात ये है। आप बताइए ध्यान से, अगर मैंने इसको गुड्स दिया, इसके पास है, ये सोच रहा था कि कोई कस्टमर ले जाएगा, लेकिन कस्टमर ने लेने से मना कर दिया, ऐसा हो सकता है। जैसे मान लो, बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, ये दो फ्लोर हैं, मैं नीचे क्लॉथ बेच रहा हूं और ऊपर मैंने रखा हुआ है, मान लेते हैं दूसरा सेगमेंट, और ये रख दिया मैंने <coughs> शूज़ का, ठीक है। एक पर्सन आया और उसने मेरे से ढेर सारा क्लॉथ खरीदा। उसने बोला कि आपके पास शूज़ वगैरह नहीं है? मतलब है, है ना, मैं मंगवाता हूँ ऊपर से। मैंने ऊपर फ़ोन किया या ऊपर लड़के को आवाज़ दिया कि यार एक काम कर, कुछ मुझे शूज़ भिजवा दे। वो ऊपर से आता है, मुझे दे के चला जाता है, क्योंकि एट अ टाइम दुकान एक है तो वो ये थोड़ी बोलेगा भाई पैसा तो दो, अलग अलग डिपार्टमेंट चल रहा है, नहीं बोलेगा वो। वो दे के चला गया, मैंने कस्टमर को वो दे दिया। तो इसका मतलब मैं तो मान के चल रहा था ये क्या हो गया, सेल्स। इसका मतलब मैंने यहाँ पे जो शूज है, जो शूज है वो मैंने खरीदा है किससे, ये मान लेते हैं ए डिपार्टमेंट, ये बी डिपार्टमेंट, मैंने बी डिपार्टमेंट से खरीदा है तो मेरे कहाँ पे आएगा, परचेज में आएगा, और इसके कहाँ पे आएगा, सेल में। समहाउ कस्टमर दो दिन बाद बोलता है सर आपने पता नहीं कैसा ये क्वालिटी पसंद नहीं आया, साइज नहीं आया, प्रॉपर नहीं आया, ये वापसी कर गया। तो अब ये स्टॉक बी के पास होगा या ए के पास होगा, ए के पास। तो अगर मैं बात करूँ तो जब शाम को या फिर एंड ऑफ द मंथ वो जब कैलकुलेट करेगा तो ए के कपड़े की दुकान में कुछ जूते भी मिलेंगे इसे, जो कि क्या होगा, उसका क्लोजिंग स्टॉक होगा। तो अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूँ तो इसने जो भी बेचा होगा इसको, वो बेचा होगा सेलिंग प्राइस पे। तो इसके क्लोजिंग स्टॉक किसमें मिलेगा हमें सर, क्योंकि ए ने ट्रांसफर किया था बी को, तो बी के क्लोजिंग स्टॉक में हजार मिलेंगे। पहले हाँ या ना ये बताओ, मिलेगा बी के। अब बी का क्लोजिंग स्टॉक में ये सेलिंग प्राइस क्या है, इंक्लूडेड है। तो आप एक चीज समझना, बड़ी सिंपल सी बात है, अगर हम सेम ही आपस में खरीद बिक्री करते रहेंगे तो हमें कभी प्रॉफिट नहीं हो सकता। अगर मैं इससे खरीद लूँ और फिर इसी को बेच दूँ, फिर इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, इससे खरीदूं, इसी को बेचूं, मतलब सेम डिपार्टमेंट पे काम कर रहे हैं, तो क्या एंड ऑफ द रिजल्ट हमें कोई प्रॉफिट नजर आएगा? नहीं आएगा। जब तक आउटसाइडर को नहीं बेचेंगे तो प्रॉफिट नजर। तो इसका मतलब सर जो यहाँ पे ये वाला क्लोजिंग स्टॉक है ना, इस क्लोजिंग स्टॉक में प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, यानी सर इसने हमें ही प्रॉफिट पे बेच दिया है। अगर मैं इससे लेके कस्टमर को बेच दूँ तो ठीक है, मुझे प्रॉफिट पे बेचा, मैंने कस्टमर से रिसीव किया, ऑटोमेटिकली प्रॉफिट कहीं ना कहीं एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन इससे लेके मैं अपने पास रखता जाऊँ, इससे लेके मैं अपने पास रखता जाऊँ, तो क्या आप सोचिए क्या वो प्रॉफिट आपके दुकान में रिफ्लेक्ट होगा कभी? जवाब है नहीं। यहाँ पे दिखेगा प्रॉफिट बढ़ रहा है, ये दिखेगा कि हमारा स्टॉक बढ़ रहा है, तो कभी भी नहीं होगा। तो ऐसे सिचुएशन में इसके ऊपर जो प्रॉफिट होता है, तो जैसे ब्रांच में हम लोडिंग निकालते थे ना, यहाँ पे हम, और उसका दूसरा नाम क्या था, स्टॉक रिजर्व।
है ना। सेम ऐसे हम इसका स्टॉक रिजर्व भी निकाल देंगे। और इसका स्टॉक रिजर्व पता है कहाँ निकालने वाले हैं? जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। जर्नल कौन सा? सबसे लास्ट वाले प्रॉफिट एंड लॉस में इसका रिजर्व निकालेंगे, ताकि हमें एक्चुअल प्रॉफिट व्यापार का, बिजनेस का पता चल पाए। तो हम एक और सवाल इसी टाइप का देख लेते हैं। हमारे सामने एक सवाल है, इसी सवाल को मैंने इसलिए लाया और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर आपको सिर्फ सिर्फ यही क्वेश्चन देने वाला है, जिसके अंदर इसे बोलते हैं कि जब गुड्स ट्रांसफर किया गया तो inter department transaction, inter department transaction का मतलब एक डिपार्टमेंट का दूसरे डिपार्टमेंट के साथ ट्रांजैक्शन और उसके अंदर प्रॉफिट इन्वॉल्व हो जाता है, तो उसको कैसे टेकल किया जाए। तो देखो यहाँ पे क्या कहता है, from the following departmental trading account, आपको ट्रेडिंग अकाउंट दे देता है, फॉर द ईयर एंडेड आपको गिवन है, छोड़िए डिपार्टमेंट ए है डिपार्टमेंट बी है। कहता है स्टॉक ऑफ जैन, जैन का स्टॉक दे दिया, ओपनिंग स्टॉक है, परचेज आपको दे दिया दोनों डिपार्टमेंट का, वेजेस भी दे दिया आपको, transfer goods department A, department A ने ट्रांसफर करा है कितना, बी को। कहता है कि transfer of goods from department A, यानी डिपार्टमेंट ए से ट्रांसफर हुआ है किसके पास, बी के पास। तो आप समझ सकते हो किसके लिए परचेज और किसके लिए सेल्स है। कहता है stock at the end department, इसके पास ये स्टॉक, ये स्टॉक, सेल्स इसके पास दे रखा है, तो सारी बातें ठीक है। कहता है बी एंटायर पर्सन, कहता है कि entire represent goods from department A which is transfer 25% above cost. कहता है जो एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को सामान दे रहा है ना, वो कॉस्ट पे 25% जोड़ रहा है, तो सेल्स पे आपको ऑब्वियस सी बात है, ब्रांच में मैंने सिखाया कितना होगा, 20% होगा, ठीक है। उसके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव सेलिंग एक्सपेंस अमाउंट 15,000 which are to be allocated between A and B और इन द रेशो दिस, और उस वो इस रेशो में होगा। समझ में आई बात आपको? अब क्वेश्चन का एक बार फॉर्मेट बना लेते हैं, फिर करेंगे इसको फटाफट से इसको, तो आपको समझ में आ जाएगा। इसको नीचे कर देते हैं। चलिए एक क्या बनाएँगे हम सर, एक बनाएँगे departmental trading and profit and loss, और इसके अंदर दो डिपार्टमेंट है। आप ना, मैंने पिछली बार टोटल का भी बना के दिखाया था, वैसे टोटल आपकी बनाना और ना बनाना आपकी इच्छा है, ठीक है ना। टोटल में थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन नहीं भी बनाओगे तो चलेगा। टोटल अगर आप जब कभी नहीं बनाओगे ना, तो आप जर्नल को ना अलग कर लेना यहाँ से, यानी एक मैं इधर अलग ही कर लेता हूं, क्या? Journal profit and loss. Journal का मतलब दोनों को जोड़कर, मैं इधर अलग ही कर लेता हूं, journal profit and loss. Loss. ये department A, department B, department A और बी, ये आ गया trading and profit and loss. ठीक है, चलिए यहाँ तक हम मान लेते हैं कि हमारा ट्रेडिंग रहने वाला है। इसके नीचे पी एंड एल जैसे करते थे। सबसे पहले स्टॉक दे रखा है तो स्टॉक यहाँ लिख लें, टू ओपनिंग स्टॉक। सर कहता है ए में तो चालीस हजार है और बी में है नहीं, कोई बात नहीं। परचेज लिख लें, परचेज लिख लेते हैं। परचेज में क्या है? दो लाख और बीस हजार। चलिए सर, परचेज के बाद क्या कहता है? वेजेस, दोनों डिपार्टमेंट का अलग है, कितने कितने हैं? दस हजार और एक हजार। और कहता है goods transfer from A, A से ट्रांसफर हुआ है तो ए बोलेगा मेरा सेल्स है, बाय गुड्स ट्रांसफर, ए बोलेगा सेल कितने रुपए का, और बी बोलेगा परचेज है, अच्छा पचास है, गुड्स ट्रांसफर ये बोलेगा परचेज है। ठीक है, इसके बाद आगे क्या कहते हैं, आगे कंटिन्यू में कहता है सेल्स, तो ये नॉर्मल सेल्स है आउटसाइडर को। सेल्स कितना है आउटसाइडर को? दो लाख और सेवेंटी वन थाउजेंड। क्लियर। कहता है B and B entire represent goods from department A, B का जो एंटायर गुड्स है department A which is transfer, यानी अब क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं। क्लोजिंग स्टॉक क्या हमें गिवन है सवाल में, तो सवाल में क्लोजिंग स्टॉक दे रखा था जो कि मैंने नहीं लिखा, तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे बाय, अलग मार्कर से लिख लेते हैं बाय क्लोजिंग स्टॉक। बताइए क्लोजिंग स्टॉक क्या क्या है, एक का है तीस और दस है ना, तीस और दस। तो कहता है B entire represent goods on department A which is transfer from, यानी कहने का मतलब है जब कभी भी प्रॉफिट का हिस्सा जुड़ा होगा ना, वो सिर्फ स्टॉक जो बच जाता है उस पे होगा। हमेशा याद रखिएगा, या तो ओपनिंग स्टॉक पे होगा या क्लोजिंग स्टॉक पे। अगर मान लेते हैं जो सेल किया है उसके अंदर है तो सेल तो सेल हो गया, वो प्रॉफिट तो आ ही गया, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत किसमें है कि हम आपस में ट्रेडिंग कर लें, हम आपस में ट्रेडिंग कर लें। मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं, एग्जांपल से समझिए। मान लेते हैं, मान लेते हैं राम, जिस चीज को मैं समझाना चाह रहा हूं, और एक दूसरा है मान लेते हैं श्याम, ठीक है ना। राम और श्याम दोनों अलग-अलग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। सपोज करो दोनों का बिजनेस एक ही है, ये, ये ए डिपार्टमेंट में बैठा है, ये बी डिपार्टमेंट में बैठा है, और दोनों आपस में पार्टनर ही है, ठीक है। मान लेते हैं कि इसने सबसे पहले मॉर्निंग में सेल्स किया, मॉर्निंग में सेल्स किया, इसके पास कितना सामान है मैं बता देता हूं, कोई गुड्स से मान लेते हैं, कोई गुड्स का मतलब मान लेते हैं इसके पास, हम let's assume कि खाने पीने का कोई सामान मान लेते हैं, ठीक है। तो इसके पास छह तरीके का प्रोडक्ट है राम के पास, और श्याम के पास कितना है, इसके पास भी छह तरीके का प्रोडक्ट हो गया। अब राम जो है ना, एक सबसे पहले एक प्रोडक्ट उठा के, एक प्रोडक्ट उठा के बेच देता है किसको सर, आउटसाइडर को। एक प्रोडक्ट बिठा के बेच देता है आउटसाइडर को, that is दस रुपए का इसने बेच दिया, ठीक है। सारा प्रोडक्ट दोनों दस दस रुपए का ही है, एक का प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं, तो बाहर वाले को बेच दिया, तो राम के पॉकेट में बताओ कितना आ गया, दस रुपए। अब श्याम का मान लेते हैं कि कोई सामान बिक ही नहीं रहा, तो राम ने बोला यार तुम्हारा सामान बिक नहीं रहा, एक काम करता हूं तुम्हारा सामान एक मैं ले लेता हूं और पेमेंट दे देता हूं। तो इससे इसने ये सामान ले लिया, सपोज इससे एक सामान ले लिया, निकल गया यहां से, और इसके पॉकेट में कितने आ गए अब, दस रुपए आ गए, ठीक है। अब इसके पॉकेट में दस नहीं बचे। फिर इसने बोला चलो मैं तुम्हारा भी एक सामान ले लेता हूं, इसने इसका भी एक सामान ले लिया, चला गया। अब ये वाला दस रुपए किसके पास आ गया, वापस इसके पास आ गया। अब बोला चलो एक प्रोडक्ट और ले लेता हूं मैं तुम्हारा। अगर ये आपस में ही डील करते रहें तो मैं समझाना चाह रहा हूं कि होगा क्या जेन्युइनली। एक प्रोडक्ट इसको भी ले लिया, ये भी निकल गया यहां से। अब ये दस रुपए फिर कहां पहुंच गया, यहां पहुंच गया। फिर इसने बोला मैं तुम्हारा फिर से ट्रांसफर कर देता हूं एक गुड्स, तो अल्टीमेटली ये यहां से निकल जाएगा। अब इसके पास आ गया, ये दस रुपए इस किसके पास आ गया, अगेन इसके पास। फिर बोले मैं तुम्हारा एक प्रोडक्ट ले लेता हूं, तो ये प्रोडक्ट यहां से निकल जाएगा, ये दस रुपए यहां से। आप समझो कि पेमेंट तो रिफ्लेक्ट हो रहा है आपस में, लेकिन अल्टीमेटली करते करते इसके सारे प्रोडक्ट को ये ले जाएगा यहां से, और इसके पैसे जो है अल्टीमेटली कहां आ गए सर, अगर पैसे बताएं तो ये आ गया यहाँ पे, सारे प्रोडक्ट अगर ले गया ये, और ये क्या करेगा, इसके सारे प्रोडक्ट ले जाएगा, तो यहाँ से जितने भी प्रोडक्ट थे वो सब निकल गए और अल्टीमेटली इसके पास मान लो पैसा है। अब ये दोनों जब ढूंढेंगे तो इनको पैसा मिलेगा सिर्फ दस रुपए और सामान तो है ही नहीं। तो यहाँ पे क्या समझ में आता है कि जो हम इंटर डिपार्टमेंट में आउटसाइडर को बेचेंगे वो पैसा तो हमें नजर आएगा, और जब हम इंटरनली कोई काम करेंगे तो उस पर कोई प्रॉफिट या कोई पैसा नजर नहीं आने वाला है। सिंपल सी बात है, क्योंकि ये दस रुपए आपको जो व्यापार में दिख रहा है, जो बिजनेस के अंदर दस रुपए दिख रहा है, वो किसका है? जो ये आपस में काम कर रहे थे उसका है या आउटसाइडर ने जो स्टार्टिंग में दिया था? स्टार्टिंग में दिया था। तो हमेशा इसलिए यहाँ पे लिख रखा है परचेज आउटसाइड से और सेल्स, इसलिए ऐसा इस तरीके से वर्ड लिख दिया है, ठीक है ना। तो आपको ये छोटी सी है चीज, यानी इससे आपको क्या समझ में आता है, इससे एक बात समझ में आता है कि जो हम जो ब्रांच अकाउंट के अंदर जब कभी भी एक दूसरे से ट्रांजैक्शन होगा, जिसे इंटर ट्रांजैक्शन बोलते हैं, तो हमें ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक पे सावधानी रखनी है कि कहीं उसमें प्रॉफिट तो नहीं जुड़ा हुआ। अगर उसमें प्रॉफिट जुड़ा हुआ है तो उसके प्रॉफिट को निकाल के हमें उसका रिजर्व कहाँ भेजना है sir, journal P and L में। अगर ओपनिंग में है तो हम बाय में लिख देंगे और क्लोजिंग में है तो टू में लिख देंगे। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे फटाफट से हम आगे टू बी कंटिन्यू करते हैं। और इसने एक एक्सपेंस का नाम दे दिया, क्या था, एडमिन एक्सपेंस। तो पी एंड एल का पार्ट था, कौन सा एक्सपेंस था, एडमिन। और क्या कहता है कितने रुपए, पंद्रह हजार। फोर इस टू वन में अगर पंद्रह हजार को बांटे तो क्या आता है, अगर मैं पंद्रह हजार को फोर इस टू वन में बांटू तो बारह नहीं, पंद्रह हजार डिवाइडेड बाय फाइव, हाँ बारह हजार और तीन हजार और तीन हजार, यहाँ क्लियर है। अब यहाँ से चलो जीपी निकाल लेते हैं। ए का क्लोजिंग तीस है, हाँ ये ध्यान देना, कई बार गलत हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। चलिए दो लाख पाँच हजार पचास हजार और तीस हजार, टू एट्टी आ गया ये। और ये क्या आएगा टू एट्टी, और यहाँ पे क्या आएगा जीपी माइनस में दो लाख माइनस में पचास हजार, तो ये कितना आ गया तीस हजार, सत्तर और दस एटी वन और एटी वन, और यहाँ एटी वन अगर माइनस कर दें हम तो बीस हजार, एक हजार और पचास हजार, दस हजार रुपये। ये बाय साइड में आ जाएगा जीपी कितने, तीस हजार और दस हजार, ठीक है ना।
तीस हजार और दस हजार। तो सर ये तीस हजार, ये दस हजार, तीस हजार और दस हजार। यहाँ पे क्या आ गया? नेट प्रॉफिट एनपी कहाँ ट्रांसफर कर देंगे? जर्नल पी एंड एल में। कितना आ गया सर? नौ हजार, नहीं अठारह। कितने आ जाएंगे यहाँ पे? अठारह और ये सात हजार। तो अठारह सात by sales, sorry by sales लिख रहा हूं, बाय प्रॉफिट दोनों का, तो डिपार्टमेंट ए का डिपार्टमेंट बी का अठारह हजार और सात, यानी टोटल प्रॉफिट दिखाया जाए तो पच्चीस हजार। लेकिन एक्चुअल में पच्चीस हजार नहीं है, इसके अंदर बोला गया कि जो क्लोजिंग स्टॉक है ना, जो क्लोजिंग स्टॉक है उस पर पच्चीस परसेंट का मार्जिन है। तो क्लोजिंग स्टॉक किसमें बचा हुआ था? तो ऑब्वियसली बात है इसके क्लोजिंग स्टॉक में था, इसमें तो था नहीं, क्योंकि इसने इसको जब बी को बेचा होगा तो बी का ही क्लोजिंग स्टॉक बचा होगा जो कि ए का जुड़ा होगा, तो दस हजार में है। तो सर दस हजार रुपए का सामान था और इसके अंदर प्रॉफिट इंक्लूडेड है, और ये दस हजार का सामान जो दिया था ना, वो पता है किसने दिया था? ए ने दिया था। हालांकि ए ने दिया था पचास, लेकिन पचास में से चालीस तो बिक गए। जो पचास में से चालीस बिक गए उसको तो छोड़ो, बिक गए तो वो प्रॉफिट एडजस्ट हो गया होगा, लेकिन जो नहीं बिका उस पर सोचना है। तो कितना है हमारा? दस हजार। तो सो that हम क्या करने वाले हैं, इस दस हजार रुपए के ऊपर इसने कहा है सर हमारा जो प्रॉफिट रहेगा ना वो रहेगा किस पे, कॉस्ट प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट, और जो सामान ये भेजेगा ये that is क्या है, ये सेलिंग प्राइस है, तो हम इसके ऊपर तो पच्चीस परसेंट निकाल ही नहीं सकते, तो हमें कन्वर्ट करके क्या करते हैं हम सिंपली बीस परसेंट निकाल लेंगे। तो बीस परसेंट का मतलब जो प्रॉफिट आएगा वो कितना आएगा, दो हजार। तो यहां लिखेंगे टू स्टॉक रिजर्व, किस में आ जाएगा, दो हजार। नाउ अब फाइनल प्रॉफिट निकल जाएगा हमारा पच्चीस हजार और पच्चीस हजार, और टू नेट प्रॉफिट जो फाइनल आया वो आ गया तेईस हजार, जो कि हमारा फाइनल नेट प्रॉफिट यहाँ पे दिख गया तेईस हजार। बताइए कोई दिक्कत? तो स्टॉक रिजर्व वाला मेन अभी ना ये सिंपल है स्टॉक रिजर्व, और धीरे धीरे थोड़ा बहुत क्या होता जाएगा, एडवांस क्वेश्चंस बनते जाएंगे आपके। यहां तक किसी को डाउट है क्या? बताइए क्या डाउट है, बताओ क्या डाउट है यहां तक? जिसको डाउट है पूछ लो।
चलिए सर, यस, लेट ज्वाइनिंग का नहीं है, लेट नहीं, क्योंकि एप्लीकेशन सर्वर में एरर आया तो मैं यहाँ पे खाली था तो मैंने रिकॉर्ड तो कर लिया एक क्वेश्चन, बाकी दूसरे क्वेश्चन से आप ज्वाइन हो गए हो और कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका, वो इंस्टेंट अभी अपलोड हो जाएगा और मैं साथ के साथ अभी अपलोड लगा दूंगा, थोड़ा सा टाइम लेके इंस्टेंट मिल जाएगा आपको जो हमने करा है, ठीक है, कोई आपका नुकसान नहीं होने वाला, इसको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है। चलिए एक क्वेश्चन आपकी किताब का है, इलिस्ट्रेशन नंबर टू, और ये क्वेश्चन जो लिया गया है ये जे आर मोंगा के बुक से लिया गया है, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन कुछ भी नहीं ले रहा अभी इसमें फिलहाल। कहता है Vanshika limited has a department ABC, the following information supply the department. कहता है कि सर ए डिपार्टमेंट है, बी डिपार्टमेंट है और सी डिपार्टमेंट है। कहा गया परचेज इसने एक हज़ार यूनिट किए, इसने दस हजार, इसने दो दो बीस हजार, इसने, मुद्दे की बात है ये यूनिट है not rupees. तो मैं पहले तीनों डिपार्टमेंट बना लेता हूं। तो बड़ा छोटा सा क्वेश्चन होगा, वर्किंग नोट थोड़ा बड़ा हो जाएगा इसमें बेशक। और इस सवाल में सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग अकाउंट, हालांकि हमने तो इससे एडवांस क्वेश्चन भी कर लिया है, लेकिन बुक के तो सारे क्वेश्चन कराने ही हैं। दो, तीन, चार, चलिए ए है, बी है और सी और टोटल, ठीक है, ए, बी और सी और टोटल, करेक्ट। चलिए अब सवाल को हम अच्छे से पढ़ेंगे और सॉल्व करते जाएंगे। कहता है कि सेल्स इन यूनिट, तो ये भी सेल्स यूनिट में है और सेलिंग प्राइस दे दिया आपको, तो मैं यहां सेल्स तो बड़े आसानी से लिख सकता हूं, है ना, सेल्स तो लिख सकता हूं बाय सेल्स। तो सेल्स कैसे निकालेंगे, दस हजार चार सौ को हम इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, दस हजार चार सौ को इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, that is आ जाएगा इक्कीस एटी फोर हंड्रेड। इसके बाद उन्नीस छह सौ को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे सर, बाईस से, आ गया तिरतालीस बारह सौ। उसके बाद तीस छह सौ को किससे मल्टीप्लाई करें, चौबीस से, सात लाख चौवालीस हजार, सॉरी सात लाख चौंतीस हजार, सात चौंतीस चार सौ प्लस तिरतालीस बारह सौ, two one eight four double zero, तो ये आ गया तेरह लाख चौरासी हजार।
आगे कहता है सवाल में स्टॉक एट द एंड. अब सर ये भी क्या है हमारा, सर ये भी बड़ी समस्या है, बाय क्लोजिंग स्टॉक, ये भी किसमें दे रखा है, यूनिट में। अब आप मुझे बताइए क्लोजिंग स्टॉक जो होता है, क्लोजिंग स्टॉक जो होता है, सर डेप्रीशिएशन का रिवैल्यूएशन नहीं कराया क्या आपने? नहीं करा दिया है, आप एक बार देखना, लाइव क्लास में ही कराया है। मैं आज सारा कंटेंट अरेंज करा देता हूं, ठीक है ना। रिवैल्यूएशन वाला स्पेशली क्वेश्चन किया था फुल कॉन्सेप्ट के साथ। देखिए क्लोजिंग स्टॉक, आप मुझे एक ना अभी इस पे ध्यान दीजिए, आपके जितने भी डाउट होंगे आपका हैंड रेज करिएगा, मैं सभी का आंसर दूंगा आपका। तो क्लोजिंग स्टॉक मान लेते हैं एक प्राइस, एक गुड्स है दस रुपए का, मैं बारह रुपए में बेच देता हूं और ये सामान मेरा बिका ही नहीं, तो मैं क्लोजिंग स्टॉक में जो दिखाऊंगा वो कितने रुपए का दिखाऊंगा, मैं दस रुपए का दिखाऊंगा या बारह रुपए का दिखाऊंगा? तो जवाब है दस रुपए का, क्योंकि A S two accounting standard two कहता है मार्केट प्राइस यानी जितने का बेचते हो और जितने का खरीदा है, दोनों में से कौन सा लेना है वैल्यू हमें, कम वाला। फाइनल अकाउंट में करा था ना, which ever is lower, तो वो लेके चलना है आपको, समझ रहे हो बात को। तो अब हमारा जो क्लोजिंग स्टॉक है वो क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे मेरे वाले सवाल में आप बताओ क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट दे रखा है, तो मैं इसका रेट कौन से वाला लूंगा, परचेज वाला रेट लूंगा या सेल वाला रेट लूंगा? परचेज वाला लेंगे, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि सेल वाला ऑब्वियस है हमेशा क्या होगा ज्यादा, और परचेज वाला क्या होगा। अब हमें क्लोजिंग स्टॉक का हर किसी का क्या गिवन है सर, हर किसी का क्या गिवन है, यूनिट, तो इसके लिए हमें रेट भी निकालना पड़ेगा, और परचेज वाले का भी क्या गिवन है, इसका भी रेट निकालना पड़ेगा। यानी हमें परचेज का यूनिट का रेट पता चल जाए तो हमारी बात बन जाएगी, ठीक है। इसने कह दिया भैया मैंने टोटल परचेज इतने का किया है, तो परचेज यूनिट निकालना तो मुश्किल हो गया। इसने बोला कि जितना भी परचेज किया है ना आपने, मैं यहां पे लिख देता हूं टू परचेज, इसने कहा जितना भी परचेज किया है ना वो 959 का है, तो लेकिन हमें तो हर डिपार्टमेंट का अलग अलग रेट से खरीदा होगा ना परचेज, क्योंकि हर डिपार्टमेंट का अलग अलग रेट सेल का भी है। तो ऐसे सिचुएशन में नीचे क्या कहता है, you are required prepare departmental trading और Vanshika limited assume that the percentage of gross profit turnover ratio same in each cases. कहता है जो जीपी निकलेगा ना प्रॉफिट हर केस में सेम रहेगा। तो हम एक काम कर लेते हैं, प्रॉफिट का रेशियो निकाल लेते हैं जिससे बात बन सकता है। सर प्रॉफिट का रेशियो निकालने से कैसे बात बन सकता है वो देखते हैं। प्रॉफिट का रेशियो क्या होता है, जीपी का रेशियो निकलता है हमारा, क्या जीपी रेशियो निकलता कैसे है हमारा, अगर हमें क्या पता चल जाए सर, अगर हमें पता चल जाए प्रॉफिट और उसको डिवाइड किससे कर दे सर, सेल से, और गुणा किससे कर दे, हंड्रेड से, तो एक परसेंटेज पता चलता है। ये आपने बारहवीं क्लास में भी पढ़ा हुआ है जीपी रेशो, ठीक है ना। अब सर हमें प्रॉफिट कैसे पता चलेगा? प्रॉफिट बताने का तरीका होता है कि सर अगर आपको पता चल जाए सेल्स और सेल्स में से अगर आप माइनस कर दो परचेज यानी टोटल कॉस्ट, सामान इतने का बेचा और इतने का खरीदा, बीच का डिफरेंस क्या मानेंगे हम, प्रॉफिट। तो अब हमारे पास जो सेल्स वैल्यू है वो तेरह लाख चौरासी हजार है और परचेज वैल्यू जो है हमारे पास नाइन फिफ्टी नाइन है। It means मुझे प्रॉफिट यहां से पता चल जाएगा। और तेरह लाख चौरासी हजार और नाइन फिफ्टी नाइन तो बयालीस पांच हजार कितने आ गए हमारे, चार लाख पच्चीस हजार। तो मैं यहां लिख लेता हूं कि सर मैंने प्रॉफिट जो कमाया ना वो चार लाख पच्चीस हजार कमाया और जो मेरा सेल्स था that is हमारा था तेरह लाख चौरासी हजार। अब देखते हैं चार लाख पच्चीस हजार और डिवाइडेड बाय तेरह लाख चौरासी हजार और इनटू में हंड्रेड कर दें अगर हम, तेरह लाख चौरासी हजार, चार लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय तेरह लाख चौरासी हजार डिवाइडेड में, तो ये अप्रोक्स आ रहा है हमारा थर्टी परसेंट। हमने प्रॉफिट एक बार चेक कर लीजिएगा, कहीं गलत निकाल दिया हो तो दिक्कत हो जाएगा। तेरह लाख चौरासी हजार माइनस नाइन फिफ्टी नाइन ही है ना, नाइन फिफ्टी नाइन, चार पच्चीस डिवाइडेड बाय, हाँ बताइए,
सारा थोड़ी
सारा नहीं बेचा है तो अगर सारा इसमें से जो भी है क्लोजिंग स्टॉक तो हटाएंगे ना, तो हमारा सेलिंग वैल्यू तो ये है ना अप्रॉक्स। आप कह रहे हो सर सारा यूनिट नहीं बेचा है, यूनिट नहीं बेचा लेकिन हमारे पास सेल्स तो ये क्लोजिंग यूनिट कितना पड़ा है हमारे पास, ये क्या है हमारे पास। लेकिन अगर जीपी रेशो हम निकालते हैं, अब हमारा परचेज कितने यूनिट किए थे हमने, अब देखिए ध्यान दीजिए, परचेज कितने यूनिट किए थे, दस हजार। और हमारा एक चीज और निकालना है, यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक का भी यूनिट निकाल देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो। मैं इसको और थोड़ा डिटेल में लेके चलता हूँ, वो वाला तो सही करा है, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, ऐसा मत सोचिएगा। हमारा बेसिकली क्या होता है, sales is equal to, sales is equal to, मैं यूनिट की बात कर रहा हूं आपसे, sales is equal to sales unit की बात कर रहा हूं, ओपनिंग स्टॉक का यूनिट प्लस परचेज का यूनिट माइनस क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट। तो सेल कितने यूनिट है पहले वाले का? दस हजार चार सौ ए डिपार्टमेंट का। और हमारा ओपनिंग स्टॉक क्या है? एक्स है। परचेज कितना है? दस हजार है। क्लोजिंग स्टॉक कितना है? आठ सौ है। तो अगर इसको सॉल्व करें तो क्या एक्स की वैल्यू निकाल पाएंगे हम? अगर हम माइनस कर दें इसमें से नाइन्टी टू हंड्रेड, यानी सर दस चार सौ और माइनस में नाइन्टी टू हंड्रेड, तो क्या आया बताओ भाई? कैलकुलेटर तो हाथ में रखा करो ना। दस चार सौ माइनस में, इसका मतलब सर बारह सौ जो रहा होगा that is opening stock रहा होगा, ठीक है, ए डिपार्टमेंट का। यानी सर बी डिपार्टमेंट का भी कुछ ना कुछ ओपनिंग स्टॉक होगा। तो बी डिपार्टमेंट का अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, अगर मैं इस फॉर्मूले को सॉल्व करूं तो ओपनिंग स्टॉक इधर माइनस में आ जाएगा और ये किधर चला जाएगा माइनस में, तो माइनस, या फिर ऐसे ही कर लेते हैं, बी का भी बताओ। बी का क्या आएगा? ओपनिंग स्टॉक हमें पता नहीं, एक्स प्लस में परचेज कितना है बी डिपार्टमेंट, बीस है ना, और यहां आ जाएगा उन्नीस छः सौ, और क्लोजिंग स्टॉक कितना है बारह सौ, तो बीस हजार माइनस में बारह सौ और माइनस उन्नीस छः सौ, ये आठ सौ आ गया। कितने आ गए? आठ सौ। ये बी डिपार्टमेंट हो गया। चिंता मत करिए, जब तक ये समझ में नहीं आएगा ना हम इस पे आगे बढ़ने वाले हैं नहीं सवाल में। ए हो गया, ये कौन हो गया? बी। ऐसे ही किस पे निकाल लेंगे हम? सी पे। तो सी पे अगर निकालते हैं हम तो सी का हमारा कितना है सर सेल्स? तीस हजार छः सौ is equal to X plus में तीस हजार माइनस में चौदह सौ, तीस छः सौ माइनस में तीस हजार माइनस चौदह सौ, आठ सौ आ गया। ये भी, ये भी आठ सौ आ गया है ना। चेक करते जाइएगा, ये भी कितना आ गया सर? आठ सौ आ गया। मैं यहां पे अभी कुछ भी नहीं लिख रहा। सबसे पहले मैं इसको भी मिटा दे, ये वाला तो चलो इसको भी मिटा देते हैं, ठीक है। हमने क्या करा, सबका ओपनिंग स्टॉक का यूनिट निकाल लिया। इसका ओपनिंग स्टॉक है, इसका ओपनिंग स्टॉक है, इसका ये ओपनिंग स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट गिवन है। तो हमें ये पता करना है कि भैया हमने बेचा तो है कुछ, और बेचने का यूनिट भी गिवन है। हमें ओपनिंग स्टॉक का क्या, अगर हमें परचेज कितने का कर रहे हैं रेट पता चल गया तो सारी बातें हमें वन बाय वन पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम अगर देखा जाए तो कहता है कि जो हमारा परसेंटेज है टर्नओवर का, टर्नओवर का परसेंटेज कितना है वो टोटल मिला के देखा जाए तो सेम है। क्या मैं एक बार फिर से इसको कर दूं दोबारा अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो? हाँ, किसका कितने हैं? दो हजार है। चलिए ठीक है, पहले यहाँ तक, पहले आप सबसे पहले आप ये डिटरमाइन करिए क्वेश्चन समझ में आ रहा है क्या है। हमें निकालना है जीपी। मैं दोबारा मिटा के करूँगा, चिंता मत करो, मैं पूरा मिटा के फ्रेश कर दूँगा ताकि कॉन्सेप्ट तो समझ में आए एटलीस्ट। हमें क्या निकालना है और जीपी के लिए क्या चाहिए, ओपनिंग स्टॉक चाहिए, परचेज चाहिए, अगर कोई डायरेक्ट एक्सपेंस है तो वो लिख देंगे, सवाल में कहीं भी डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है, और सेल्स और क्लोजिंग स्टॉक जो भी डिफरेंस आएगा जीपी, यही निकलता है जीपी। तो अब जीपी को मैं दोबारा करना चाहूँगा, मैं मिटा देता हूँ, कुछ बच्चों को जैसे माइंड में मुझे लग रहा है कि कंफ्यूजन होगा, तो जब तक आपको समझ में नहीं आएगा ना हम क्वेश्चन पे आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका स्ट्रांग होगा ना तो एग्जाम के सवाल आप कर पाएँगे। चलिए मैं ये चीजें नहीं मिटा रहा, अब सवाल, सवाल सामने है। परचेज, मैंने परचेज लिख लिया लेकिन अमाउंट नहीं फिल कर पा रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि मुझे हर यूनिट का रेट नहीं पता, लेकिन सवाल में टोटल परचेज जरूर दे रहा है, तो टोटल परचेज की जगह पे मैंने टोटल कॉलम में लिख दिया, पहले यहाँ पे कोई डाउट। इसके बाद सेल में हमें हर डिपार्टमेंट का यूनिट का रेट पता है, तो सबको मल्टीप्लाई करके हम सेल्स निकाल पा रहे हैं, तो मैंने सबको मल्टीप्लाई करके सेल कर लिया और ये भी टोटल हो गया। यहाँ तक क्लियर है। अब क्लोजिंग स्टॉक के लिए इन्होंने यूनिट दे दिया, तो मुझे अगर परचेज का रेट पता चल जाए तो इन सबको मल्टीप्लाई करके मैं क्लोजिंग भी निकाल लूँगा, ओपनिंग भी। यानी ये क्वेश्चन जो फंसा हुआ है सिर्फ एक की वजह से फंसा हुआ है कि हमने जो सामान खरीद रहे हैं उसका रेट क्या है। अगर उसका रेट पता चल जाए तो परचेज भी निकल जाएगा, ओपनिंग स्टॉक का भी वही रेट रहा होगा और क्लोजिंग स्टॉक का भी वही रेट रहा होगा, फिर तो जीपी आराम से फाइंड कर सकते हैं। इसने कहा कि जो भी परचेज का होगा वो जीपी रेशो पे डिपेंड करेगा, यानी अगर सेलिंग प्राइस आपका 20 है और जीपी रेशो मान लेते हैं 30 निकल गया, तो इसका 30% कितना होगा, 6। तो मैं ऐसे परचेज का रेट निकाल पाऊँगा। मेरा ये उद्देश्य है यहाँ पे, पहले ये समझिए आप। यानी आपको मान लो सेलिंग प्राइस दे दिया कि 20 रुपए है और आपको जीपी पता चल गया कि 30% है, तो आप तो समझ गए जी कि 20 का बेच रहे हैं और इस पे प्रॉफिट 30% कमा रहे हैं, तो 30% इसका कितना होता है, 6। तो इसका मतलब हमने खरीदा कितने का होगा, 14। तो हम कैसे परचेज का वैल्यू निकालेंगे ये समझ पा रहे हो आप? यानी सर हमें जीपी रेशो चाहिए, और जीपी रेशो का फॉर्मूला क्या होता है, जीपीआर होता है हमारा profit divided by sales into में 100। सर लेकिन प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, profit is equal to sales minus में सीओजीएस कह लो आप, कॉस्ट ऑफ, ये आपने 12वीं क्लास में रेशो में पढ़ा हुआ है, और हालाँकि यही होता है, या तो आप परचेज बोल लो या सीओजीएस बोल लो। अब सेल्स वैल्यू हमें पता है टोटल, क्योंकि हम हर किसी का जीपी रेशो नहीं निकालेंगे, बोला आप कंबाइन करके निकालिए और सबका जीपी रेशो क्या रहेगा, सेम रहेगा, सवाल ने ये बोल दिया है। तो हमें सेल्स पता है, अब सीओजीएस निकालना है। अब सीओजीएस में हमें आपको पता है कि टोटल परचेज जो था वो कितना था हमारा, नौ हज़ार था। आप जैसे कि अभी कुछ कॉन्ट्राडिक्ट आया कि सर इनका सेल वैल्यू निकाल लो, तो मैं एक काम करता हूं, मैं एक काम करता हूं कि मैं ना ये जितने यूनिट परचेज है, यानी इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इसी का परचेज का ये प्राइस होगा, इन तीनों का परचेज है। सेम मैं सेल्स का वैल्यू निकालता हूं। चलिए, तो सेल्स का ए का, बी का और सी का, तो सेल्स मान लेते हैं दस दस हजार पे है, तो सेल्स मैं दस हजार ही ले लेता हूं, बीस हजार ही ले लेता हूं और तीस हजार ही ले लेता हूं। कि मान लो कि दस हजार यूनिट को, क्योंकि जितना यूनिट परचेज और जितने यूनिट सेल्स, बीच का डिफरेंस प्रॉफिट हो जाएगा। तो अब इसका सेलिंग प्राइस क्या है पर यूनिट, इसका इक्कीस है, इसका बाईस है और इसका चौबीस है। तो अगर मैं इनको मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या आ जाएगा हमारा दो दस, ये क्या आ जाएगा हमारा चार चालीस, ये क्या आ जाएगा हमारा अड़तालीस बहत्तर। तो अगर मैं आपसे पूछूं क्या आप टोटल बता पाओगे इसका, टोटल सेल्स बता पाओगे आप इसका, दो दस यानी तेरह सत्तर। पहले जितने बच्चे लाइव है चाहे ऑफलाइन में, ये बात समझो, समझ रहे हो ये, यानी ये सेल्स भी उसी के अकॉर्डिंग मैंने कन्वर्ट करके लिख लिया है जितना परचेज किया है, क्योंकि सेल्स का यूनिट सेम, परचेज का यूनिट सेम, दोनों के बीच का डिफरेंस प्रॉफिट और जीपी रेशियो आराम से निकल जाएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि मेरा जो सेल्स है वो 100 यूनिट बेचा है तीन सौ रुपए का और जो परचेज है वो 50 यूनिट है दो सौ रुपए का, तो यहां जीपी निकालना थोड़ा सा गलत है, क्योंकि हमें सेल्स बेचा है 300 यूनिट और परचेज भी किया है 300 यूनिट, सेल्स का टोटल अमाउंट परचेज का टोटल अमाउंट, अब डिफरेंस निकालेंगे तो हमारा एक्चुअल जीपी निकल पाएगा। ठीक है, तो इसलिए मैंने यहां पे चलो ये कर लिया। पहले यहां तक बताओ कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है यहां तक। अब बड़ी सीधी सी बात है, टोटल परचेज भी पता है हमें, purchase total five nine, sorry कितना है परचेज टोटल, तो मैं इसको थोड़ा और साफ साफ यहां ना लिख के मैं यहां पे टोटल सेल लिख देता हूं। टोटल सेल कितने हैं, तेरह लाख, क्या आ रहा था ये सत्तर हजार, तेरह लाख। और जो मैं पहले ये ले रहा था ना थर्टीन एटी फोर, ये टोटल था, उसको मैंने चेंज कर दिया, उसको भूल जाइए, मैं दोबारा कर रहा था। ठीक है, परचेज जो है कितना है नाइन फिफ्टी, तो अब आप जीपी बता दीजिए, चार लाख। अब सेल्स में फॉर्मूला लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते? लगा सकते हैं चार लाख डिवाइडेड बाय कितने? तेरह लाख इंटू में तीस परसेंट। मैंने एग्जाम्पल में तीस परसेंट ही लिया था, अब तीस परसेंट है। अब you know very well कि सर ये जो सेलिंग प्राइस है ना, इसमें तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, इसमें भी तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, इसमें भी तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है, हर किसी में। तो हम क्या कर सकते हैं सर, जिस जिसमें तीस परसेंट का मुनाफा जुड़ा हुआ है ना, इसको हम आराम से सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं सर। कैसे? इसमें से माइनस कर देंगे अगर हम ना थर्टी परसेंट, तो इसमें से माइनस करिए थर्टी परसेंट, तो वो प्राइस आएगा जो कि परचेज है। इक्कीस का थर्टी परसेंट निकाल के माइनस है चौदह रुपये सत्तर पैसे, और यहां से भी माइनस कितना कर दे थर्टी परसेंट, तो बाईस का तीस परसेंट ना, तो ये पंद्रह रुपये चालीस पैसे। यहां पे भी माइनस कर दे तीस परसेंट, तो चौबीस का थर्टी परसेंट, सोलह रुपये अस्सी पैसे। अब मेरा काम आसान हो गया। अब मैं क्या यहां पे परचेज के वैल्यू जो भी होगा यूनिट को हर बार मल्टीप्लाई कर दूंगा उसके परचेज के यूनिट के हिसाब से। तो यूनिट वन का ओपनिंग स्टॉक, अभी ओपनिंग स्टॉक हमने निकाला नहीं है, अब ओपनिंग स्टॉक भी निकालना पड़ेगा। ओपनिंग स्टॉक नेक्स्ट पेज पे निकाल ले ओपनिंग स्टॉक। चलिए, हमारा होता क्या है, सेल्स यूनिट, सेल्स यूनिट जो सेल्स होगा वो ओपनिंग स्टॉक प्लस में परचेज माइनस में क्लोजिंग स्टॉक होता है। ये यूनिट के टर्म्स में चल रहा है, ठीक है। अब सर अगर हमें ओपनिंग चाहिए तो इसको इधर कर देंगे, तो opening stock is equal to ये माइनस में हो जाएगा, इधर जाएगा तो, समझ रहे हो, ठीक है। और इधर सेल्स हो जाएगा माइनस का, और इसमें से क्या रहेगा, plus purchase minus closing stock, यही रहेगा। मैं प्रॉपर देखो कुछ बच्चे हैं जिनको समझ में मतलब कि आ, अगर देखा जाए तो जिन्होंने पहले पढ़ा ही नहीं है तो उनके लिए मैं बोल रहा हूँ कि इसको उठा के ले जाएंगे, इधर प्लस का सिंबल होता है तो इधर माइनस का, इसको उठा के ले जाएंगे प्लस का सिंबल होता है माइनस का। अल्टीमेटली माइनस से माइनस हम कट कर सकते हैं। फाइनली देखा जाए तो माइनस से माइनस कट करके लिख सकते हैं। अभी फिलहाल मैं ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू निकालूं तो वो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, ये कैंसिल कर दिया हमने, ठीक है, वो पूरा कैंसिल हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा सेल्स, रुकिए एक मिनट, इसका जो फॉर्मूला जो निकल के आएगा ना, वो निकल के आएगा सेल्स, इसको पूरे को सॉल्व करेंगे माइनस, ये बनेगा, ठीक है ना। सेल्स में से जो भी है ये माइनस कर दो, क्या बच जाएगा आपके ओपनिंग स्टॉक, यही बनने वाला है। तो मैं ओपनिंग स्टॉक निकाल लेता हूं किसका, department A, department B, department C. Sir opening stock निकालने के लिए डिपार्टमेंट ए का क्या करेंगे हम, डिपार्टमेंट ए का मैंने ये चीज़ें ऊपर नहीं लिखना चाहिए, ये डिपार्टमेंट ए, डिपार्टमेंट ए का देख लेते हैं। हमारा opening stock is equal to sales क्या है डिपार्टमेंट का, शायद दस चार सौ, दस चार सौ माइनस परचेज क्या है, परचेज क्या है दस, और माइनस क्लोजिंग स्टॉक क्या है आठ सौ, तो दस चार सौ, दस चार सौ माइनस दस हज़ार माइनस आठ सौ, कितने बचे, माइनस दस हज़ार माइनस आठ सौ, ये चार सौ बच रहे तो अच्छा प्लस हो जाएगा ये, नहीं प्लस क्यों होगा, आप गड़बड़ तो नहीं कर रहे, ब्रैकेट बाहर कर दें, ये ब्रैकेट हटा देते हैं। हम्म, इसका राइट फॉर्मूला बना लेते हैं। ये बना दिया मैंने, ठीक है। सेल्स प्लस क्लोजिंग कितने थे माइनस, तो ए का आ गया बारह सौ, बारह सौ यूनिट। सेम बी का निकाल लें, ओपनिंग स्टॉक। सर बी का कितना है बताते जाइए, आपके पास बुक है। नाइन्टी प्लस क्लोजिंग, क्लोजिंग बारह सौ, परचेज बीस हजार, क्या आया आठ सौ आ गया। सी का ओपनिंग स्टॉक सेल्स
तीस हजार।
कितने? तीस छः सौ। तीस छः सौ। और क्लोजिंग स्टॉक माइनस क्या आ गया? दो हज़ार। यानी सर हमने ये निकाल लिया। अब शायद कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगा, इसमें थोड़ा टाइम हमने लिया है। पहले आप मुझे क्लियर कर दीजिए, आप सभी को क्लियर है, जितने बच्चे लाइव दे रहे हैं। सर थर्टी परसेंट कैसा है, मैं अभी बता देता हूँ। पहले ये बताइए ओपनिंग स्टॉक समझ में आया? क्लियर है? बच्चे पूछ रहे हैं, सर थर्टी परसेंट कैसे आया? इसको फॉर्मूले में कट किया ना, इसको डिवाइड करके इनटू आपको विजुअल होगा तो ये थर्टी परसेंट आ गया। अब ये कैसे आया आपका सवाल होगा तो ये यहाँ पे मैंने निकाल के दिखा दिया। सर ये कैसे आया तेरह सत्तर, ये भी मैंने यहाँ पे निकाल के दिखा दिया। ये इन सभी का क्या है सर, टोटल है। अब ये सभी कैसे आया, ऊपर भी मल्टीप्लाई करके मैंने दिखा दिया। ठीक है, चलिए अब आगे आ जाते हैं सर। आगे हमारा ओपनिंग स्टॉक का यूनिट पता चल गया। ओपनिंग स्टॉक पहले का है 1200, तो पहले का कोई बच्चा बताएगा, मैं पहले का करके दिखा दूंगा कैसे आएगा। पहले का आएगा सर, पहले का आएगा 1200, पहले का आएगा 1200 और मल्टीप्लाई बाय रेट, तो पहले का रेट है चौदह रुपये सत्तर पैसे, तो 1200 इंटू में चौदह पॉइंट सेवन, ये आ गया सत्रह छः सौ चालीस, सत्रह छः सौ चालीस। सेम ओपनिंग का भी पहले का स्टॉक का भी करके दिखा देता हूँ। दस हज़ार इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो दस हज़ार इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो एक लाख सैंतालीस। ऐसा ही क्लोजिंग का भी करके दिखा देता हूँ। क्लोजिंग कितना था, आठ सौ इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, तो आठ सौ इंटू में चौदह पॉइंट सत्तर, ग्यारह, ग्यारह हजार सात सौ साठ। क्लियर है? अब तो समझ में आ गया सबका, बस डेटा फिल करना है, जीपी निकालना है। अब सबका डेटा ऐसे बी का कर लें तो बी का आपने बताया था सर क्या आया है, बी का, बी का आया है 800, तो 800 को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 800 को मल्टीप्लाई करेंगे 15.4, बारह तीन सौ, बारह पाँच सौ साठ। ठीक है, अब कर देते हैं ऐसे इसका बीस हजार इंटू में पंद्रह पॉइंट चार, तीन लाख आठ हजार। ऐसे ही किसका कर देते हैं हम, सी का कर देते हैं, पहले इसका भी निकाल लेते हैं। पंद्रह पॉइंट चार इंटू में क्लोजिंग बारह सौ, अठारह चार सौ अस्सी। अब आ जाते हैं तीसरे का, सी का यूनिट कितने हैं, तीस हजार, तीस हजार इंटू में सोलह पॉइंट अस्सी, सोलह पॉइंट एट, ये आ गया पाँच लाख चार हजार।
सर ऐसे ही 16.8 इंटू में 1400, ये आ गया 23, और इसका आया था 2000, तो 2000 16.8, तैंतीस हज़ार छः सौ, इनको प्लस कर दीजिए, तेरह तेरह छः, सॉरी सत्रह छः सौ चालीस प्लस में बारह तीन सौ बीस प्लस तैंतीस छः सौ, ये आ गया तिरसठ पाँच सौ साठ। इनका टोटल यही होगा, आप चेक कर लीजिए, इनका टोटल यही होगा एक सैंतालीस, तीन लाख आठ हज़ार, पाँच लाख चार हज़ार, एक लाख सैंतालीस हज़ार, तीन लाख आठ हज़ार, पाँच लाख चार हज़ार, इसका टोटल यही होगा नाइन फाइव नाइन। अब इनका टोटल भी कर दो, सत्रह सॉरी ग्यारह सात सौ साठ, अठारह चार सौ अस्सी, तेईस पाँच सौ बीस, तिरपन सात सौ साठ। ठीक है, बाई साइड में क्या लिखेंगे, बाई साइड में आपका टू में आएगा ना, टू में जीपी आ जाएगा जो पूछा था। तो पहले का निकाल लेते हैं, इक्कीस चौरासी, इक्कीस चौरासी सौ प्लस ग्यारह सात सौ साठ, ये आ गया दो सौ तीस, एक सौ साठ, ये आ गया दो सौ तीस, एक सौ साठ, माइनस कर देंगे सत्रह चार छः सौ चालीस, दो सौ तीस, एक सौ साठ माइनस सत्रह छः सौ चालीस, इसमें करेक्ट का ऑप्शन नहीं दे रखा, माइनस एक सैंतालीस। अच्छा तो ये कितना आ गया, ये लॉस आ रहा है क्या, दो सौ तीस, एक सौ साठ माइनस छः सौ चालीस, पैंसठ पाँच सौ बीस। ऐसे दूसरे का तिहत्तर चौवालीस सौ प्लस तेईस पाँच सौ बीस, ये सी का निकाल रहा हूँ, seven five seven nine two zero, seven five seven nine two zero. कोई बच्चा बी का भी निकाल ले, फटाफट हो जाएगा। बच्चे जो लाइव में फटाफट मुझे बी का बता दे, मैं सी का निकाल रहा हूँ। छः सौ, ये आ गया दो सौ बीस, चेक करिएगा, दो सौ बीस, तीन सौ बीस, सी का है ये, ठीक है। वन टू थ्री, इसका बताइए। तिरतालीस बारह सौ, अभी तक टोटल नहीं कर पाए भाई। कल के क्लास में ऑफलाइन वालों के बच्चों के पास मुझे कैलकुलेटर दिखना चाहिए। माइनस ये क्या आ रहा है, अब इसका टोटल कर दो, कितना आ गया टोटल? जीपी बताओ टोटल, इनका भी टोटल करके आप लिख लोगे। चौदह सैंतीस। अब एक चीज ध्यान दीजिए आप, ठीक है सर, ध्यान देने वाली बात क्या है, पहले यहाँ तक सबको समझ में आ गया एकदम अच्छे से, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत है बता दीजिए। बता भी दिया था बच्चों ने, अंजलि ने बता दिया था, रिया ने भी बता दिया था, जीपी भी बता दिया, एक उनतीस तीन सौ साठ, ठीक है। चलिए यहाँ तक किसी का डाउट है, जो बच्चे लाइव क्लास में सारे हैं वो बता दे फटाफट यहाँ तक डाउट, तो फिर हम आगे का डिस्कशन करें। दीपक का कहना है सर ब्रांच में एक डाउट है, आप रीटेक, क्या डाउट है एक बार रीटेक कर दो।
departmental में हमने क्या क्या देख लिया, एक बार फटाफट देख लेते हैं। हमने departmental समझ लिया कि सबसे पहले departmental होता क्या है। इसके बाद हमने क्या देखा था सर, एक कौन से खर्चे कैसे बांटने हैं, थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा आपको। इसके बाद सर एक सवाल किया था बेसिक सा, जिसके अंदर कैसे खर्चे को एलोकेट किया जाता है ये समझ में आया था, और ये सारी चीज़ें बेसिक बेसिक चीज़ें हमने देखी। और फिर हमने अगली क्लास के अंदर हमने क्या देखा, एक क्वेश्चन देखा जिसके अंदर हमने क्या देखा था कि किस तरीके से यहाँ पे प्रॉफिट वाला पार्ट जो स्टॉक रिजर्व होता है वो कैसे निकाला जाए। और स्टॉक रिजर्व हमेशा किस पे होगा, सेल्स पे नहीं होगा, हमेशा होगा कौन से पे, <laughs> ओपनिंग वाले पार्ट पे। और फिर आपके बुक का क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि थोड़ा सा सिंपल सा क्वेश्चन, मतलब दो बार हमने करा था ऑल्दो, लेकिन हो गया था ये। अब आज एक और सवाल देखेंगे एडवांस। जैसे हमने जो लास्ट क्लास के अंदर हमने देखा था ना रिजर्व वाला, उसी रिजर्व को अब एडवांस थोड़ा सा लेके जाते हैं, क्योंकि आपका जो मेन क्वेश्चन रहेगा ना, क्वेश्चन रहने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन रहेगा कि एडवांस जो पूरा क्वेश्चन में देखो ट्रेडिंग पी एंड एल आता है, सारे खर्चे डाल दोगे जहां जहां बोलेगा, जीपी निकाल दोगे, तो एडजस्टमेंट होता नहीं है इसमें। एडजस्टमेंट सिर्फ कहाँ होता है, उसके एक दूसरे को जब सेल आउट कर देते हैं ना, तो उसमें कितना प्रॉफिट निकालना है, जैसे कि लास्ट वाले क्लास में क्या था, बस वो हमें इसमें समझना होता है मेनली departmental में, जिसे इंटर ट्रांजेक्शन भी कहते हैं हम, स्टॉक रिजर्व कह लो। तो सर यहाँ पे देखिए हमारे पास दो डिपार्टमेंट है, एक बार पहले सवाल को पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद फटाफट करते हैं। दो डिपार्टमेंट है, कहता है द फर्म आपका गिवन है Apex industry having two department, एक क्लॉथ डिपार्टमेंट है, एक टेलरिंग डिपार्टमेंट है। यानी सर ध्यान दीजिएगा, पहले जब तक सवाल समझ में नहीं आएगा होगा नहीं। एक डिपार्टमेंट ये रहा और एक डिपार्टमेंट ये रहा। ये क्या बेचता है सर, क्लॉथ, और ये क्या है, टेलर। और कई बार मैंने ऐसा देखा है, कई बार ऐसा होता है कि कपड़े वाले के पास जाओगे ना आप कपड़ा लेने के लिए, तो जब उससे पूछोगे ना आप कि सर इस कपड़े को तो ले लिया, अब इसको सिलवाना कहाँ है, तो बोलेगा हमारा ही टेलर है ना, वहां जाके सिलवा लो। ठीक है, वो दूसरे आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं, वहां जाके सिलवा लो, वहां पे ये बता देना, और या वहीं से बिल बना देते हैं। तो दो डिपार्टमेंट है, ये कपड़ा बेचेगा और ये सिलेगा। ठीक है, और कई बार ऐसा भी होता है कि भाई ये कस्टमर सीधा टेलर के पास आया, तो जब कस्टमर सीधा टेलर के पास आया तो बोले कोई कपड़ा उपड़ा आप रखते नहीं हो क्या? बोला हाँ हम रखते हैं। इसने यहाँ से मंगवाया कपड़ा और यहाँ पे रख लिया और इसको दिखा के यहीं पे सेल साल के खत्म कर दिया। तो एक तरीके से इस डिपार्टमेंट ने इसको कपड़ा बेच दिया है, होता है। और कई बार लोग बाग यहीं से आके डायरेक्ट सिलवा जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में क्या कहता है, tailor tailoring department gets all the requirement of cloth department at usually selling price. कहता है कि जो टेलिंग टेलरिंग डिपार्टमेंट है, जो भी डिपार्टमेंट से ट्रांजेक्शन करेगा सब सेलिंग प्राइस पे करेगा। From the following particular prepare departmental trading and profit and loss account, ये बनाते आ रहे हैं तो इसमें कोई नई बात है नहीं। कहता है स्टॉक ऑन 2016, ओपनिंग स्टॉक दे दिया इसने, परचेज आपको दे दिया इसने, सेल्स आपको दे दिया, तो आपको अच्छे से पता है कि कहां कहां दिखाना है। कहता है transfer of cloth tailoring department, कहता है टू क्लॉथ, टू का मतलब हमने ट्रांसफर किया है टेलरिंग डिपार्टमेंट में। सर टेलरिंग डिपार्टमेंट में ट्रांसफर किया है हमने, तो किसने ट्रांसफर, ये पचास हजार एक्स्ट्रा आ गया, किसने ट्रांसफर किया होगा? क्लॉथ डिपार्टमेंट ने किसको ट्रांसफर कर दिया? टेलरिंग। तो सर टेलरिंग डिपार्टमेंट के लिए परचेज होगा और क्लॉथ डिपार्टमेंट के लिए क्या होगा? सेल्स होगा। कहता है मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस जो है वो है हमारा, इसका अलग से दे दिया बारह हजार, ठीक है भाई इसी का, क्योंकि टेलरिंग का ही मैन्युफैक्चर होता है मेनली। सेलिंग एक्सपेंस दोनों का अलग अलग दे दिया, सवाल में कोई दिक्कत ही नहीं। स्टॉक क्लोजिंग का दोनों अलग अलग दे दिया, सवाल में कोई दिक्कत नहीं है। कहता है the stock tailoring department may be assume to consist 80% cloth and 20% other. कहता है जो इसका क्लोजिंग स्टॉक है ना, इस क्लोजिंग स्टॉक 15,000 में 80% तो वही वाला क्लोजिंग स्टॉक है जो हमने इससे लिया था, यानी 50,000 का सामान लिया था ना, उसका जो 15,000 में तो 80% वही है और 20% तो और इधर उधर के कोई क्लोजिंग स्टॉक पड़े होंगे। यानी कहने का मतलब इनका यह है कि 15,000 में 80% का मतलब कितना होता है सर? 12,000। 12,000 तो वही है जो कि सेम डिपार्टमेंट से इंटरचेंजेबल था और बाकी का जो था 20% कहीं और का होगा। आगे कहता है ये कंटिन्यू में general expense of business year comes to 23,000। General expense हुआ तो जनरल एक्सपेंस कहां पहुंचा देंगे, कुछ बता नहीं रहा तो जनरल पी एंड एल में चला जाएगा ये। 2015-16 में cloth department earn gross profit, कहता है क्लॉथ डिपार्टमेंट ना ग्रॉस प्रॉफिट कमाएगा 30% ऑन सेल। तो 2015-16 की बात कर रहे हैं हम, 16-17 में खड़े हैं, तो यानी पिछले साल भी कहीं ना कहीं ये यही काम कर रहे थे, पिछले साल भी यही काम कर रहे थे। तो सर इसने कहा कि जो भी क्लोजिंग स्टॉक होगा उस पर कंसिस्ट करेगा, तो ओपनिंग स्टॉक जो भी होगा, इसका ओपनिंग स्टॉक कितना है इसका 8,000, तो उसके ऊपर उसके अंदर भी स्टॉक जुड़ा होगा हमारा, 8,000 वाले पोर्शन पे भी जुड़ा होगा, तो उसके ऊपर भी हम रिजर्व निकालेंगे। यानी इस वाले सवाल को करने का मेन पर्पस क्या है, मैं क्लियरली ये चीज पहले आप समझो। पिछले वाले सवाल में सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक पे रिजर्व निकालना सीखा था, यहाँ पे ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों पे निकालना सीखेंगे। तो इसके बाद कुछ सवाल और भी देख लेंगे हम इससे रिलेटेड। तो यहाँ पे दोनों पे होगा, क्योंकि पिछली बार सिर्फ एट द एंड में बताया था और ओपनिंग पे बताया ही नहीं था, और ओपनिंग स्टॉक शायद था भी या नहीं था मुझे याद नहीं है प्रॉपर, तो ये सिनेरियो था। तो हम फटाफट से एक department profit and loss general P and L जो बनाते आए थे वो बना देते हैं।
तो दो डिपार्टमेंट है, टोटल का कॉलम रहने ही देते हैं क्योंकि जर्नल अलग से ही बना रहे हैं हम। ये बना लेते हैं ट्रेडिंग और पी एंड एल, डिपार्टमेंट एक, डिपार्टमेंट दो, ठीक है। और इसी को कर लेते हैं कॉपी और ये आ गया दोनों डिपार्टमेंट। ये बन गया हमारा trading and profit and loss account, ठीक है। सर सबसे पहले opening stock to opening stock, opening stock क्या दे रखा है, साठ और अस्सी। ये है हमारा क्लॉथ, ये है टेलरिंग, ये है क्लॉथ, ये है टेलरिंग, तो साठ हज़ार और आठ हज़ार है। अच्छा, परचेज दे रखा है तीन चालीस, तीन चालीस और पाँच हज़ार। परचेज के बाद सेल्स दे रखा है, सेल्स दे रखा है चार लाख अस्सी हज़ार। अब ट्रांसफर कर रहा है तो आपको वेरी नो कि भैया टेलरिंग डिपार्टमेंट को कर रहा है तो ये तो बोलेगा भैया हमारा सेल्स है, है ना, और सेल्स कितना बोलेगा ये, और ये बोलेगा टू हमारा परचेज है, तो परचेज कितना बोलेगा ये। क्लियर, पहले ये वाला पॉइंट देख लो, ठीक है। एट द सेलिंग एक्सपेंस दे रखा है, सेलिंग एक्सपेंस हमारा कहाँ आएगा, पी एंड एल का पोर्शन होता है ना, सेलिंग एक्सपेंस तो प्रॉफिट एंड लॉस में आएगा। पहले मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यहीं आ जाएगा। Manufacturing expense, sir manufacturing expense है कितना, बारह हज़ार। किसका है सर, सिर्फ टेलरिंग का है। इसके बाद आता है सेलिंग एक्सपेंस कितना है, पाँच हज़ार और दो हज़ार, तो यहाँ पे आएगा सेलिंग एक्सपेंस। सेलिंग एक्सपेंस कितना है सर, पाँच हज़ार और दो हज़ार। जनरल एक्सपेंस के लिए एक जनरल पी एंड एल बनाना पड़ेगा हमें, जो कि मैं यहाँ बना लेता हूँ। बड़ा छोटा सा बनता है वैसे जनरल पी एंड एल, क्योंकि एक ही दो आइटम तो जाना होता है। वर्किंग नोट हम पीछे कर लेंगे इसका। ये जनरल पी एंड एल बना लिया।
तो जनरल एक्सपेंस यहाँ आ जाएगा। सर जनरल एक्सपेंस कितना है? तेईस हजार। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? पहले देखो यहाँ तक हमने बेसिक बेसिक चीज़ें फिल कर लिया है, किसी को कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो अब जो है, जो स्टॉक रिजर्व निकलेगा, कहता है the stock in tailoring department में एज्यूम 80% क्लॉथ डिपार्टमेंट का। यानी सर टेलरिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए तो एक तो ओपनिंग स्टॉक है सर, और एक देखा जाए तो क्लोजिंग है। ओपनिंग स्टॉक that is they रखा है आपको 8000 और क्लोजिंग स्टॉक that is they रखा है आपको 15000, यही है ना। तो इसका 80% हिस्सा ही जिसके ऊपर हमें क्या करना पड़ेगा, आपको जो हम रिजर्व निकालते हैं स्टॉक वो निकालना पड़ेगा। तो इसका 80% आ जाएगा सिक्सटी फोर हंड्रेड रुपीज़ और इसका 80% आ जाएगा बारह हज़ार रुपये। पहले यहाँ तक बात तय करिए, समझ में आया। और कहता है कि पिछले साल हमारा ग्रॉस प्रॉफिट का जो मार्कअप था वो था 30% का। पिछले साल हमारा ग्रॉस प्रॉफिट था 30%। तो बताओ पिछले साल का स्टॉक कौन सा है, ओपनिंग वाला है या क्लोजिंग वाला है? कौन से वाला होगा? ओपनिंग वाला, क्योंकि ओपनिंग वाला पिछले साल का है, तो पिछले साल 30% कमाई होती थी। तो सर अगर मैं मार्जिन निकालूं यहाँ पे, तो मैं अगर इसके ऊपर कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, यहीं लिख देते हैं ना, क्योंकि ओपनिंग वाले का मैं इधर लिख दूं, इसको दोनों तरीके से कर सकते हैं। पहले मैं नई पेज पे आ जाते हैं, चलिए। यानी सर ओपनिंग स्टॉक जो है, ओपनिंग स्टॉक जो है कैलकुलेशन, सर ओपनिंग स्टॉक हमें दे रखा था 8000, हमने क्या करा 8000 का 80% निकाल लिया क्योंकि इसी के ऊपर है जो कि आया 6400। और सर स्टॉक रिजर्व निकाल लेते हैं, स्टॉक रिजर्व 64 पे 30% प्रॉफिट बोल रहे हैं तो डायरेक्ट 30% हम निकाल लेंगे, तो कितना आ जाता है ये स्टॉक रिजर्व? स्टॉक रिजर्व कितना आ जाता है? 1920। ठीक है, ये आ गया। अब आ जाते हैं सर दूसरे पे, sir closing stock. Sir closing stock जो था उस सवाल में दे रखा था कितने का, 15,000, इसके ऊपर 80% जब हमने निकाला तो रिजल्ट आया 12,000। लेकिन सर स्टॉक रिजर्व निकालने के लिए हमें क्या चाहिए?
स्टॉक रिजर्व निकालने के लिए क्या चाहिए? बारह हज़ार इंटू में जीपीआर चाहिए, जो प्रॉफिट का रेशो है। अब ध्यान से देखें, प्रॉफिट का रेशो जो यहाँ पे दे रखा है तीस परसेंट, वो तो पुराना है, और जबकि हमें कौन सा चाहिए? इस बार का चाहिए प्रॉफिट क्लोजिंग पे, तो इस साल का अप्लाई होगा। तो पहले हमें ग्रॉस प्रॉफिट निकालना पड़ेगा करंट ईयर का। तो हम एक काम करते हैं, पहले जीपी निकाल लेते हैं। तो जीपी के लिए सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक नहीं लिखा मैंने, इधर लिख देते हैं by closing stock. Closing stock कितने का है? एक लाख, और कितने का है? पंद्रह हज़ार, ठीक है। तो जीपी निकाल लेते हैं कितने? चालीस हज़ार, चार लाख पचास हज़ार, एक लाख, पाँच लाख पचास हज़ार, पाँच लाख पचास हज़ार, पाँच पचास में से माइनस कर दोगे साठ हज़ार और माइनस थ्री फोर्टी, तो डेढ़ लाख का आ गया यहाँ पे। दूसरे का भी निकाल ही लेते हैं, आठ तो नाइन्टी फाइव, और ये भी आएगा नाइन्टी फाइव। ये लॉस तो नहीं आ जाएगा कहीं? अस्सी हज़ार, नाइन्टी फाइव माइनस में आठ हज़ार, अच्छा आठ है वो, पाँच हज़ार है, बड़ा कम कम दे रखा है। एक बार डिजिट भी चेक कर लेना, पाँच हज़ार ही है ना ये। परचेज पाँच है पचास है, पाँच ही है, और पचास हज़ार दूसरे डिपार्टमेंट से, और ये बारह हज़ार, तो ये बीस हज़ार आ गया, ठीक है। अब मुझे बताइए, बड़ी सीधी सी बात है, जीपी से हमारा जो भी स्टॉक रिजर्व निकलेगा ऑलवेज जीपी से निकलेगा। तो जीपी हमें इसका जो इस स्टॉक में जुड़ा हुआ है, तो इसको बेचा किसने होगा? यहाँ पे सेल्स है और इसका क्लोजिंग स्टॉक है, किसका? टेलर डिपार्टमेंट का। तो टेलर डिपार्टमेंट ने कहीं से खरीदा तो होगा, किससे खरीदा होगा? यानी सर क्लॉथ से खरीदा होगा। तो क्लॉथ डिपार्टमेंट ने जब टेलरिंग डिपार्टमेंट को बेचा होगा तो प्रॉफिट रख के बेचा होगा। तो हम ये निकालेंगे कि क्लॉथ डिपार्टमेंट कितना परसेंट प्रॉफिट रख के बेचता था। समझ में आ रही है बात आपको? अगर मैंने ये पता कर लिया कि क्लॉथ डिपार्टमेंट कितने परसेंट प्रॉफिट रख के बेचता था, तो वेरी सिंपल हम इसके ऊपर ये भी निकाल पाएंगे कि कितना परसेंट प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। और जितना परसेंट प्रॉफिट जुड़ा हुआ होता है उसी को तो हम क्या कहते हैं सर, उसी को तो हम क्या कहते हैं, स्टॉक रिजर्व। तो हमें जीपीआर निकालना पड़ेगा, यानी सर इसका प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। तो जीपीआर निकालने के लिए क्या करेंगे सर, ग्रॉस प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, जीपी रेशियो निकालने का फॉर्मूला होता है हमारा प्रॉफिट या gross profit divided by sales into में हंड्रेड। पिछले वाले सवाल में अगर हम ग्रॉस प्रॉफिट की बात करें तो कितना आ रहा है, डेढ़ लाख। कितना है हमारा, डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय सेल्स। अब सेल्स में आप ध्यान रखिएगा, जो सेल्स लेंगे ना वो टोटल सेल्स लेंगे जोड़ के।
जो सेल्स लेंगे वो कौन सा लेंगे हम? टोटल सेल्स जीपीआर निकालने के लिए हम यूज करेंगे यहाँ पे। तो जब कभी भी होगा तो सेल्स के लिए हम क्या करेंगे, टोटल सेल्स लेंगे, उसी के हिसाब से जीपीआर निकाल लेंगे। तो टोटल सेल्स कितना बन रहा था हमारा, चार लाख पचास हजार। तो चलिए चार लाख पचास हजार इंटू में हंड्रेड, इंटू में hundred. Sir department first class नहीं, डिपार्टमेंट की ये थर्ड क्लास है, डिपार्टमेंट की फर्स्ट क्लास नहीं है, ये थर्ड क्लास है। अभी मैं हैंड रेज का डाउट लूंगा, पहले मैं अभी ये क्वेश्चन कंप्लीट कर लूँ, बस दो मिनट लगेंगे। तो डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय पैंतालीस हज़ार इंटू सौ, तो ये आ गया हमारा कितने percent, thirty three point three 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 percent. और इसको साधारण शब्दों में बोल दें तो एक बटा यही होता है, इसको क्या बोल देते हैं हम, वन बाय थ्री। यानी सर इस वाले प्रॉफिट में बारह हजार का जो क्लोजिंग स्टॉक है टेलरिंग डिपार्टमेंट के अंदर, उसमें एक बटा तीन भाग प्रॉफिट है, तो एक बटा तीन निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा बताइए, कोई दिक्कत? कितने आ गए, चार हजार रुपये। यानी सर स्टॉक रिजर्व की अगर हम बात करें, अगर हम स्टॉक रिजर्व की बात करें तो स्टॉक रिजर्व दोनों साइड है, जो ओपनिंग वाला है वो इधर आ जाएगा और जो क्लोजिंग वाला है वो किधर आ जाएगा, इधर आ जाएगा। तो हम दोनों साइड ना दिखा के हम क्या करेंगे, एक नेट अमाउंट भी दिखा सकते हैं। ऑल्दो आप दिखा सकते हो दोनों साइड, और नहीं तो हम नेट अमाउंट भी दिखा सकते हैं। कैसे दिखा सकते हैं, टू स्टॉक रिजर्व। सर इधर वाले का हम ले लेते हैं, उसमें से पहले इधर वाले का ले लेते हैं, तो इधर वाले का कौन से वाला आएगा, इसके ऊपर जो निकलेगा, जो कि कितना आया था चार हजार, माइनस इधर वाले का कितना आया था उन्नीस सौ बीस। यानी आप ये भी कर सकते हो सिंपली, क्योंकि आप किताब में देखोगे तो ये पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, नहीं तो आप क्या करो, इधर वाले का इधर दिखा दो और इधर वाले का इधर दिखा दो, बहुत सिंपल सी बात है। तो चार हजार माइनस में उन्नीस सौ बीस, दो हजार अस्सी। अब यहाँ से क्या निकाल लेते हैं हम, नेट प्रॉफिट निकाल लेते हैं। सवाल एंड ही हो गया हमारा ये। तो बाय साइड में जीपी आ जाएगा हमारा कितना, डेढ़ लाख रुपए और बीस हजार रुपए, डेढ़ लाख और बीस हजार। यहाँ से नेट प्रॉफिट आ जाएगा तो बीस एक पैंतालीस और अठारह, एक पैंतालीस और अठारह। अब ये जो प्रॉफिट है इधर बाय साइड में लिख देंगे सर, बाय नेट प्रॉफिट। अब दोनों का लिखना है हमें, किसका, क्लॉथ का भी और टेलरिंग का भी। तो क्लॉथ वाले का है एक पैंतालीस और टेलरिंग वाले का कितना है हमारा अठारह। तो अगर हम इसको देखें एक पैंतालीस और प्लस में अठारह, तो सर एक तिरसठ बन रहा है ये। एक तिरसठ के बाद फाइनली नेट प्रॉफिट हमारा कंबाइंड बन जाएगा वन सिक्सटी थ्री वन सिक्सटी थ्री माइनस में क्या करेंगे? तेईस हज़ार और माइनस में बीस, अस्सी। तो ये आ गया एक सैंतीस नौ सौ बीस, एक सैंतीस नौ सौ बीस, टू नेट प्रॉफिट। मैं अगेन एक चीज़ क्लियर कर दूँ आपको कि जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक में पड़ा हुआ स्टॉक है उसी के ऊपर रिजर्व का कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है। जो बिक गया उसके ऊपर अप्लाई, क्योंकि जो बिक चुका है वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट में एडजस्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली। तो स्टॉक रिजर्व जब भी निकालेंगे किस पे निकालेंगे हम? तो अभी हमने क्या सवाल में देखा, एक ने दूसरे को बेचा। कई बार ऐसा होगा ये इसको बेच रहा है और ये इसको भी बेच रहा है, तो थोड़ा सा क्या होगा, कॉम्प्लिकेशन और बढ़ जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि इसने इसको बेचा तो सिंपल कर लिया। अब क्या करेगा, ये भी इसको दोनों आपस में एक दूसरे को बेचेंगे तो इंटर स्टॉक हो जाएगा वहाँ पे, एक उसको बेचा, तो सिंपल सी बात रहेगी दोनों में से प्रॉफिट निकाल निकाल के फिर हम कर लेंगे वहाँ पे, ठीक है ना। तो ये सवाल था एक आपके सामने जो कि तीन था, किताब का क्वेश्चन नहीं है, ऐसे जनरल क्वेश्चन दिया ताकि आपको स्टॉक रिजर्व निकालना आएगा। Sir live record, live recording में ना कुछ थोड़ा सा एरर है, आपको वो क्लासेस ना इन कंटेंट में जाके देखना है, कंटेंट से आपको मिल जाएगा। लाइव रिकॉर्डिंग में ब्रांच के नाम ही डाला हुआ है, मैंने अभी भी नोटिस किया है, आ, तो आप उसमें कंटेंट में जाओगे तो वहाँ departmental मिल जाएगा आपको, ठीक है। बता दीजिए इसमें कोई डाउट है तो आप बता दीजिए, आप जिसका जो डाउट है इसमें बता दीजिए, कोई डाउट है इसमें? एक सेकंड दीजिए, मैं दूसरे सवाल आपके सामने लेके आऊँ। आपके बुक का ही क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे, रिकॉर्डिंग ऑन। और यहाँ पे कहता है कि स्टोर वाइज हमारे departmental है, कैलकुलेट करना है प्रॉफिट थ्री डिपार्टमेंट, नेमली एक रेडियो डिपार्टमेंट है और एक रेफ्रिजरेटर डिपार्टमेंट है और एक वॉशिंग मशीन डिपार्टमेंट है, यानी इनका काम इलेक्ट्रॉनिक वगैरह का है। तो एक रेडियो डिपार्टमेंट हो गया, एक वॉशिंग मशीन और एक हो गया हमारा रेफ्रिजरेटर का। Separately for month Jan 2021 he inform that gross profit sales three department, बोलता है कि पहले वाले डिपार्टमेंट पे इतना कमाई है, दूसरे वाले पे इतना है, तीसरे वाले पे इतना है। यानी जिस सवाल में आपको ग्रॉस प्रॉफिट देगा ना, तो एक चीज ध्यान रखना, वहाँ पे आपको क्लोजिंग स्टॉक देखने को नहीं मिले शायद, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट दे ही दिया तो आपको वहाँ से क्या निकालना पड़ेगा, क्लोजिंग स्टॉक बैलेंसिंग फिगर निकालना पड़ेगा, ठीक है।
कहता है respectively on turnover indirect expense charge proportionate the department turnover. कहता है जितने भी हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंस है वो किसमें चार्ज होगा, टर्नओवर पे, यानी सेल्स के रेशो में बांटा जाएगा। द फॉलोइंग एक्सपेंस आपका डिपार्टमेंट का गिवन है, ओपनिंग स्टॉक गिवन है आपका, परचेजेस गिवन है आपका, डायरेक्ट एक्सपेंस गिवन है आपका, सेल्स। इसमें तो कोई समस्या ही नहीं है, हर डिपार्टमेंट का दे रखा है, बस लिखने की बात है। यहां पढ़ते हैं, कहता है total indirect expense for the month including those related departmental पचपन हजार रुपए है ऑन टोटल सेल्स। और टोटल सेल्स जो है वो है हमारा बीस लाख, टोटल सेल्स बीस लाख पचास हजार कैसे आएगा, इनको एक बार जोड़ो, ये कौन से महीने के कहता है, जैन, नहीं बन रहा। कहता है total indirect expense for the month Jan in आपका including those related to other department were पचपन हजार ऑन टोटल सेल्स। ओके, ये सिर्फ इस डिपार्टमेंट का खर्चा नहीं है, ये जो खर्चा दे रखा है पचपन हजार ये अदर डिपार्टमेंट से भी रिलेटेड है। टोटल सेल्स दे दिया। चलिए, prepare departmental trading and profit and loss account, ascertain the gross profit and net profit for after making ten percent reserve on stock at the end of the year. मजे की बात देखो, यहाँ पे सीधा बता दिया कि जो स्टॉक है उसके ऊपर टेन परसेंट का रिजर्व है, तो यहाँ पे जीपी रेशियो भी नहीं निकालना, सीधा जो क्लोजिंग स्टॉक है उसके ऊपर फटाफट टेन परसेंट टेन परसेंट हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे अगेन ट्रेडिंग पी एंड एल और जर्नल, जर्नल का तो यहाँ पे कुछ लग नहीं रहा, बाकी जर्नल में क्या जा सकता है, indirect expense P and L में डालेंगे, जर्नल का कुछ बात ही नहीं कह रहा है यहाँ पे। तो देख लेते हैं क्या क्या बनाएंगे हम। यहाँ पे तीन डिपार्टमेंट बन जाना है, इस सवाल को थोड़ा छोटा कर लेंगे। एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, तीन डिपार्टमेंट। अब ये तीनों डिपार्टमेंट इधर भी आ गया।
चलिए सिंपल तरीके से देखते हैं। ये हमारा department trading and profit and loss account, ठीक है। सबसे पहले क्या लिख लें, टू ओपनिंग स्टॉक। क्या गिवन है ओपनिंग स्टॉक? यस गिवन है। कितने हैं? दो अस्सी और डेढ़ लाख। परचेज गिवन है, परचेज कितने गिवन है? चालीस हजार, बीच वाला चालीस है ना। डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट एक्सपेंस चालीस, तीन चार सौ और पंद्रह दो सौ। ये तो सिंपल, आपको ये तो समझ में आ ही रहा होगा। अब देखो मैंने यहाँ टोटल का कॉलम नहीं बनाया। कुछ बच्चे बोलेंगे सर कभी आप टोटल का कॉलम बना रहे हो कभी नहीं बनाना, हमें कैसे पता चलेगा? आपकी टोटल की कॉलम बनानी आपकी इच्छा है, आप बनाना चाहते हो तो बनाइए, नहीं बनाना चाहते तो मत बनाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता टोटल के कॉलम से, ठीक है। मैंने सवाल नंबर वन में टोटल का कॉलम रखा था, टू में नहीं रखा, तो वो मेरी मर्जी है, मैं बना लेता हूँ कई बार स्पेस के अकॉर्डिंग, कई बार नहीं बनाता। सर डायरेक्ट एक्सपेंस के बाद सेल्स, सेल्स बाय साइड में आ जाएगा। सर सेल्स कितने का है? चार पचास। चार पचास के बाद कितना है हमारा, और क्या है? तीन पचास, ठीक है। कहता है टोटल इनडायरेक्ट एक्सपेंस, यानी सर यहां से यहां तक देखा जाए तो ट्रेडिंग बन गया, और इसके नीचे का हिस्सा क्या होगा? पी एंड एल। कहता है total indirect expense for the month of Jan including those relating to the other departmental पचपन हजार रुपए के जनवरी में था, एंड टोटल सेल्स बीस हजार। मतलब कहने का मतलब है इतने सेल पे, इतने सेल पे इतने का खर्चा बना, लेकिन हमारा सेल्स तो ये है ना, तो हम इसको प्रोपोर्शनेटली बांटेंगे। और कहता है कि respectively turnover indirect expense charge proportionately turnover, जो सेल्स है उसके रेशो में करना है हमें। समझ रहे हो बात को? यानी सर आप समझिएगा इसको कैसे बांटेंगे। हमें सेल्स दे रखा है किस किस का डिपार्टमेंट का, रेडियो डिपार्टमेंट, मैंने नाम नहीं लिखा, रेडियो, रेफ्रिजरेटर और क्या था एक washing machine, radio, refrigerator, washing machine, ठीक है। अब चलिए यहां बात कर रहे हैं सर किसका, एक तो रेडियो डिपार्टमेंट है, इसका सेल्स कितना है चार पचास, रेफ्रिजरेटर है, इसका सेल्स कितना है? पाँच चालीस। और एक कौन सा है? वॉशिंग मशीन है, इसका सेल्स कितना है? तीन पचास। अगर इन सभी डिपार्टमेंट का सेल्स को मैं जोड़ दूं तो कितना सेल्स बन रहा है? तेरह लाख। हालांकि ये जो खर्चे हैं वो जो खर्चे हैं वो इस रेशो में बट जाने चाहिए, पचपन हजार इस रेशो में। लेकिन क्या कहता है यहाँ पे? कहता है कि indirect expense for the month Jan including those related to other department, मतलब जो इससे और इससे अलग, टोटल कितने का? पचपन हजार। और टोटल सेल्स पचपन हजार, यानी इतने सेल करने पे ये पचपन का खर्चा हुआ है, यानी आपका तेरह लाख चालीस हजार के खर्चे सेल करने पे खर्चा नहीं हुआ, ये ये कितने सेल करने पे हुआ है? ये बीस लाख पे। तो अगर हम रेशो निकालें तो बहुत सिंपल सी बात है कि भैया पचपन हजार का खर्चा हुआ और इसको डिवाइड अगर मैं बीस लाख पचास हजार कर दूं तो एक रुपया पे खर्चा आ गया। ये मैं मान लो सिंपल सी बात है, ऐसे नहीं समझ में आ रहा, तो मेरे सौ रुपए का खर्चा हुआ और मेरा दो सौ रुपए का सेल करने पे खर्चा हो रहा है। अगर मैं दो सौ रुपए का सामान बेचूंगा तो सौ रुपए का मेरा खर्चा होगा। ध्यान देना, दो सौ रुपए का अगर मैं सामान बेचूंगा तो सौ का खर्चा होगा, तो एक रुपए का बेचूंगा तो कितना खर्चा होगा? नहीं समझ में आई बात। अगर सौ रुपए का सामान बेचोगे तो सौ रुपए का खर्चा आएगा और एक रुपए का सामान बेचोगे तो कितने का खर्चा आएगा? एक का। अगर सौ का सामान बेच रहे हो, सौ का खर्चा है तो एक रुपए का सामान बेचने पे एक का। ऐसा ही मैंने बोला दो सौ रुपए का सामान बेचोगे तो खर्चा आएगा सौ रुपए का, तो एक रुपए का सामान यानी दो रुपए का सामान बेचोगे तो खर्चा आएगा एक रुपए का, यही होगी ना बात। तो एक रुपए का सामान बेचोगे तो कितना खर्चा आएगा? पचास पैसे। तो आप कैसे निकाल पा रहे हो? डिवाइड करके, यानी जैसे ही आपने सौ डिवाइडेड बाई दो सौ किया तो पचास पैसे, ये कितने रुपए पे निकल गया? एक रुपए पे, ठीक है। अगर आपको एक रुपए पे खर्चा पता चल गया है तो आपको जो सेल्स इस डिपार्टमेंट का फिक्स करना है ना, इस डिपार्टमेंट का फिक्स करना है, वो चार पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस डिपार्टमेंट का आ जाएगा। ये खर्चा एक रुपए का आया तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आ जाएगा। यानी तीनों डिपार्टमेंट का अगर मैं खर्चा निकालूं तो हालांकि एक मैं करके दिखा देता हूं जो कि चार पचास होगा, तो चार पचास डिवाइडेड बाय पचपन हजार, ये आ गया हमारा बारह सौ तिहत्तर रुपए, सॉरी बारह हजार तिहत्तर।
ये इस डिपार्टमेंट का खर्चा आया। कहने का मतलब है सर ये पचपन हजार रुपए सिर्फ ये इन तीन डिपार्टमेंट का नहीं है, इसके अलावा भी कहीं खर्चा हो रहा है। समझ रहे हो बात को? अब दूसरे का निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? ये पहले का हो गया, दूसरे का मैं इधर निकाल देता हूं। पचपन हजार रुपए खर्चा है सर, और किस पे? बीस हजार, बीस लाख पचास हजार पे, और एक चाहिए हमें पांच लाख, तो पचपन हजार डिवाइडेड बाय बीस लाख पचास हजार इंटू में चौदह हजार चार सौ सतासी कह लो, चार सौ अठासी कह लो, आपकी मर्जी है। थर्ड वाले का कैसे निकलेगा सर? थर्ड वाले का अगेन पचपन हजार डिवाइड करेंगे हम बीस लाख पचास हजार और मल्टीप्लाई कर, जगह नहीं है इसलिए ऐसे लिख देता हूं, तीन पचास। बताइए क्या आ रहा है? नौ हजार तीन सौ नब्बे। पहले समझ में आया ये क्या कर रहे हैं हम? तो यानी सर अब इन तीनों को अगर आप जोड़ोगे ना तो पचपन हजार नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा पचपन हजार? पचपन हजार तो सर ढेर सारा एक्सपेंस है, वो सिर्फ इस तीन डिपार्टमेंट के खर्चे नहीं है, इस तीन के अलावा भी होंगे। क्या कहता है ये? The indirect expense for the month of January including those relating to other department, मतलब इससे तो रिलेटेड है, इसके अलावा और भी होगा जो नहीं बता रहा, तभी तो आपको सेल्स इसने बीस लाख पचास हजार दिया है। यानी जो अदर डिपार्टमेंट के भी जो हमारे सेल्स होंगे उन सभी को और इस डिपार्टमेंट के भी सेल्स को टोटल मिला के जो हमारा बन रहा है बीस लाख पचास हजार। हमने इस डिपार्टमेंट के सेल्स के अकॉर्डिंग उस खर्चे को क्या कर लिया, प्रपोर्शनेट कर दिया। ठीक है, तो यहां पे आ जाएगा हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्या आ जाएगा, बारह हजार और चौदह हजार और तिरानवे नब्बे। क्लियर है यहां तक? अब सर यहां पे कहता है स्टॉक रिजर्व भी है, कहता है कि trading and profit and loss ascertain gross profit on net profit after making 10% reserve stock at the end of each department. Sir opening पे नहीं है रिजर्व, किस पे है? क्लोजिंग। जब कुछ ना बोला जाए कि किस पे रिजर्व है तो दोनों पे है। अगर बोला जाए ना स्टॉक पे रिजर्व है तब तो सर स्टॉक ये भी है और ये भी है, समझ रहे हो बात? अगर बोला जाए एट the end वाले पे तो आपको पता चल गया क्लियर, क्लियरली किसकी बात चल रही है, क्लोजिंग की। ठीक है, तो अब आ जाते हैं हम फटाफट से, यहां पे उसने ग्रॉस प्रॉफिट का रेट भी दे रखा है सर। सर जीपी का रेट 50, 40 और 30, तो मतलब मैं इन सब का ग्रॉस प्रॉफिट निकाल सकता हूं। अगर जीपी की बात करें तो इसका होगा कितने परसेंट, 50 परसेंट, तो कितना आ जाएगा हमारा दो लाख पच्चीस, इसका कितना होगा? चालीस परसेंट तो पाँच चालीस का चालीस परसेंट कितना होगा? दो लाख। तीसरे का कितना होगा? तीन पचास का तीन, एक लाख, ये आ गया। सर अगर इसको हम पूरा सॉल्व ही हमारा मेन मुद्दा तो यही होता था निकालना, और ये वाला तो सवाल में दे रखा है, तो यहाँ पे अब जो निकलेगा ना वो निकलेगा क्लोजिंग स्टॉक, जो कि निकलने वाला है बैलेंसिंग फिगर, समझे? तो अब क्या करेंगे हम, बीस हजार, सॉरी दो लाख, तीन लाख और चालीस पाँच सौ और two two five, seven sixty five, five hundred, seven sixty five minus चार पचास, क्लोजिंग स्टॉक आ गया तीन लाख पंद्रह हजार पाँच सौ, समझे? ऐसे दूसरे का देख लेते हैं, टू एट्टी, चालीस हजार, तीस, चार सौ, दो ग्यारह, छः सौ, दो ग्यारह छः सौ या छः हज़ार है, मैंने इक्कीस लाख सोलह हज़ार लिख दिया है, तो कितना था? दो सोलह ना, ये गलत डिजिट आ गया, दो लाख सोलह हज़ार, ठीक है। तो इसका टोटल बन रहा है सर पाँच लाख छियासठ हजार, five sixty six four hundred minus five forty, छब्बीस, ये ये चालीस हजार है, चार लाख है, और क्वेश्चन में चालीस है, और प्रिंटिंग एरर रह गया होगा, कोई बात नहीं, यहाँ दो के बाद पॉइंट भी कॉमा लगा रखा, हम तो इसके हिसाब से चल रहे हैं ना, चलने दो फिर, आपको करना होगा तो कर ही लोगे आप तो, ठीक है ना। आगे देखते हैं, पंद्रह हजार माइनस में तीन सत्तर दो सौ, ठीक है। अब जो इसका स्टॉक रिजर्व निकलेगा वो इस अकाउंट में थोड़ी जाता है, वो तो कहाँ जाता है, जर्नल, जो कि हम लास्ट में कर लेंगे, अभी रुक जाओ। यहां से जीपी आ जाएगा। हालांकि प्रॉफ, ट्रेडिंग प्रॉफिट यहीं तक बोला था, फाइनल प्रॉफिट नहीं बोला, लेकिन हम फिर भी बना रहे हैं।
आपके ये बुक से मैच नहीं होगा सवाल, क्योंकि इसमें मिसप्रिंट था थोड़ा सा, जो अभी बताया बच्चों ने कि सर चालीस हज़ार के जगह पे चार लाख होगा, आप उसको ऐसे कर लीजिए, वहाँ चेंज करेंगे सारा ठीक हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। टू नेट प्रॉफिट दो लाख पच्चीस हज़ार, हाँ वो अलग जर्नल में निकालेंगे ना, स्टॉक रिजर्व की तो जगह है जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में, ये एक लाख पाँच हज़ार है। तो दो पच्चीस माइनस एक सौ बीस तिहत्तर, ये आ गया two one two nine two seven, दो लाख सोलह हज़ार माइनस में one four four double eight, one double four double eight, two zero one five one two, ये आ गया एक लाख पाँच हज़ार माइनस में तिरानवे नब्बे, ये आ गया हमारा पचानवे छः सौ दस। यहाँ तक समझ में आया? पहले यहाँ तक देख लीजिए। सर टोटल का कॉलम नहीं बनाना, आपकी इच्छा है टोटल का कॉलम आप बनाएँ ना बनाएँ, वो आपके ऊपर टोटल डिपेंड छोड़ दे। बनाना चाहते हो तो बना लो, क्योंकि एक जगह और है वो बन जाएगा अगर मेरे पास लगा स्पेस। वैसे टोटल से एग्जामिनर को कोई लेना देना नहीं है, और आप ये भी ऑब्जर्व करोगे टोटल से आपका कोई फ़ायदा भी ज़्यादातर जनरली नहीं होता है, वो तो सिर्फ हम अपने लिए बना लेते हैं कि इसी कॉलम में हो जाए वो, ठीक है ना। तो चलिए अब एक बना लेते हैं जर्नल पी एंड एल। तो जर्नल पी एंड एल के लिए हम आते हैं अगले पेज पे। ये आ गया जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस। तो सबसे पहले बाय साइड में आ जाएगा नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट किससे आएगा सर? एक रेडियो है, रेफ्रिजरेटर है और वॉशिंग मशीन है। तो इनका आ गया two lakh twelve thousand nine twenty seven, two lakh twelve thousand nine twenty seven, और एक का आ गया two lakh fifteen hundred twelve. ये ज़्यादा नहीं लग रहा मुझे, अच्छा ठीक है, two lakh fifteen hundred twelve, और एक का आ गया हमारा ninety five six ten, ninety five six one zero, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू स्टॉक सर किस किस पे? अगेन रेडियो पे, रेफ्रिजरेटर पे और वॉशिंग पे। कहता है दस परसेंट निकालो, यानी इससे मुश्किल वाले पॉइंट तो हमने कर ही लिया है, जिसके अंदर हम खुद ही परसेंटेज निकालते हैं और खुद ही पता करते हैं। यहाँ तो डायरेक्ट परसेंटेज दे रहा है ये, तो भैया दस परसेंट निकालोगे तो तीन लाख पंद्रह हजार पाँच सौ का ये आ जाएगा इकतीस पाँच सौ पचास, इकतीस हजार पाँच सौ पचास। इसके बाद दूसरे का गलत आपके बुक से मैच नहीं होगा क्योंकि वहां पे एरर है छब्बीस चालीस, मैं अपने हिसाब से लेके चल रहा हूं इसको, तो ये आ गया हमारा छब्बीस चालीस। इसके बाद आ गया three seven zero two double zero का टेन परसेंट, ये आ गया हमारा सैंतीस जीरो बीस। सर टोटल आ गया इकतीस पाँच पाँच, ये आ गया इकहत्तर दो सौ दस, और यहाँ आएगा to net profit two one two nine two seven two zero one five one two nine five six one zero five one double zero four nine five one double zero four nine five one double zero four nine minus में seven one two one zero, that is आपका आ गया four three double eight three nine. बताइए कोई डाउट? ये प्रॉफिट बुक से मैच नहीं होगा। अगेन मैं बता देता हूं क्यों नहीं होगा, क्योंकि हमने परचेज के फिगर को चार लाख जो क्वेश्चन में था उसके अकॉर्डिंग किया है, मिसप्रिंट क्वेश्चन में आंसर बता रहे हैं तो हमने आंसर को देखा नहीं, उसके अकॉर्डिंग किया है। क्लियर है? बताइए कोई डाउट? ये था आपके बुक का क्वेश्चन नंबर थ्री। टोटल ज्यादा सवाल नहीं है इस बुक में, इस बुक में आपके साथ आठ सवाल है। दिखाना एक बार किताब, सात या आठ सवाल है, जिसमें मैं चार होमवर्क में देने वाला हूं और मैं पांच भी दे देता हूं होमवर्क में। चार पांच होगा तो ठीक, नहीं तो मैं तो कराऊंगा ही। चार पांच होमवर्क में देते हैं और टोटल कितने, आठ ही हैं, कितने हैं, दस है, सब में एक ही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ भी होमवर्क में लिख लीजिए, क्योंकि ये इस टाइप का क्वेश्चन हम ऑलरेडी पहले ही, पहला ही क्वेश्चन डन किया था, शायद वही तो नहीं है, देख लेता हूँ। क्वेश्चन मैंने कर दिया चार पांच और क्वेश्चन नंबर आठ।
आठ के बाद नौ, यानी अगली क्लास में खत्म कर देंगे इसको, यानी अगली क्लास कल ही है, रेगुलर क्लास ले रहे हैं तो। अब बता दीजिए किसका क्या डाउट है जो बच्चे लाइव क्लास में हैं। तो चलिए <clears throat> लास्ट क्लास के अंदर हमने departmental के छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट से लेके थोड़े बड़े कॉन्सेप्ट भी देख लिए थे। और इसमें आप देखोगे तो मेजरली जो अभी डिपार्टमेंट अगर मुझसे पूछे ना सर हम डिपार्टमेंट पढ़ तो रहे हैं लेकिन एक्चुअल बता दीजिए departmental है क्या, तो मेरा जवाब होगा departmental जो है वो बड़ी सीधी सी बात है कि खर्चों को उसके सेगमेंट के हिसाब से बांट देना। तो सर इसमें सीखने वाली बात क्या है? तो सीखने वाली बात सिर्फ मात्र एक है कि कई बार स्टॉक एक दूसरे से इंटरचेंज होता है, उसके ऊपर प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेना, और दूसरा कुछ खर्चों के बारे में ना बताया हो तो अपने सोच समझ के हिसाब से उसको हमें बांट देना, और कुछ ऐसे खर्चे जो कि पता ही नहीं चल रहा तो उसे कहाँ भेज देना, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। तो आज हम करेंगे जिसके अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों के ऊपर रिजर्व रहेगा और इनफैक्ट आपको जीपी रेट भी नहीं देगा तो क्या करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन शो क्यों नहीं हो रहा है यहाँ, एक मिनट अपडेट कर देता हूँ इसे मैं। अपडेट होने में बड़ा टाइम ले रहा है आज ये। हम्म, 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 हम्म। यहाँ अपडेट नहीं हो रही, यहाँ अपडेट हो चुका है। एक मिनट दीजिएगा, यहाँ तो अपडेटेड है। हम्म।
रुक जाइए जब तक अपडेट नहीं हो जाता ये, बस एक मिनट लगना है। टेस्ट के जस्ट नीचे। हम्म। आजकल ड्राइव भी अपडेट नहीं होता, बताओ जल्दी से। हो जाओ भाई। यहाँ पे दिखा तो रहा है सिंक्ड, लेकिन क्वेश्चन नहीं शो कर पा रहा। दोबारा देख लेते हैं इसको ओपन करके। चलिए इसी पे ही आ गया। <clears throat> चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं पहले हम। कितने डिपार्टमेंट है? दो।
सर दो डिपार्टमेंट, एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, टोटल की आपकी इच्छा मैंने कहा है बनाने तो बनाइए, अदरवाइज नो नीड, तो मैं बना नहीं रहा। तो यहाँ पे दो डिपार्टमेंट और आ गए, trading and profit and loss account. चलिए सर <clears throat> क्या कहता है क्वेश्चन में देख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही करेंगे हम। सर हिंदी मीडियम नोट्स में नहीं, हिंदी मीडियम में तो नहीं अवेलेबल होगा नोट्स, तो ये तो किताब के प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। कहता है the following balance were extract from the books of Vijay, you are required to prepare departmental trading and profit and loss account year ended 31 दिसंबर 2017। तो एक बात का आपने ध्यान रखना है कि जब कभी भी, जब कभी भी आपको पूछा जाए ट्रेडिंग अकाउंट तो सिर्फ ट्रेडिंग बनाना है और जितना पूछा जाए उतना आपको काम करके दिखाना है। After adjustment unrealised departmental profit, तो जो हमारा प्रॉफिट होता था ना स्टॉक रिजर्व, उसको एक और नाम से जानते हैं अनरियलाइज प्रॉफिट। तो कहीं एग्जाम में ऐसा आ जाएगा यार ये क्या पूछ लिया अनरियलाइज प्रॉफिट, तो वही बोल रहे हैं वो घुमा फिरा के। कहता है ओपनिंग स्टॉक दोनों में है, तो सर सबसे पहले इधर आ जाएगा to opening stock, opening stock, ये departmental ए departmental बी कितने का है 50 और 40। ये सवाल आपको मिलेंगे, जो एक्स्ट्रा सवाल मैं करवा रहा हूं ना, ये सवाल आपकी किताब के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में मिलेंगे आपको, इस तरीके के सवाल, क्योंकि थ्योरेटिकल में जितने हैं वो, अ, इलस्ट्रेशन वो साथ के साथ प्रैक्टिकल भी कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं हम। टू परचेज, टू परचेज, क्योंकि पहले था नहीं हमारे सिलेबस में departmental, तो अभी इंट्रोड्यूस किया है, तो आपको ज़्यादा क्वेश्चन bcom वाले नहीं मिलेंगे, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा देखोगे या तो सीए वाले क्वेश्चन मिलेंगे या सीएस वाले मिलेंगे, ऐसे करके। बाय सेल्स, बाय सेल्स, तो सेल्स की हम बात करें तो 10 लाख और departmental ए की बात थी, और बी में कितना आ जाएगा 15 लाख रुपए, ठीक है। आगे कहता है जनरल एक्सपेंस इनकर्ड departmental 1,25,000 which is in the divided ratio of sales. तो जनरल एक्सपेंस किसका पार्ट है?
पी एंड एल का, ठीक है। तो general expense P and L का पार्ट है सर, तो general expense sir, general expense कितना दे रखा है हमें, क्वेश्चन में दे रखा है एक लाख पच्चीस हजार। बोला गया इसको सेल्स के रेशियो में बांट दो, तो सेल्स हमारा है टेन इज टू फिफ्टीन, या फिर आप बोल सकते हो टू इज टू थ्री। तो टू इज टू थ्री के रेशियो में बांटते हैं हम इसको, एक लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय फाइव इंटू में टू, तो सर पचास हजार, टू जनरल एक्सपेंस पचास हजार और थ्री पिछहत्तर हजार। यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या है तो बताइए, यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या है तो बताइए, बताइए किसी को कोई समस्या है तो। मैंने कितना लिख दिया, एक जीरो कम लिखा, चलो बढ़ा दिया। नो, सभी बच्चों ने बोल दिया सर यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आगे क्या क-, पढ़ते हैं, कहता है you also supplied with the following additional information. कहता है जो क्लोजिंग स्टॉक departmental ए का है, तो यानी सर क्लोजिंग स्टॉक बता रहा है departmental ए का, तो बाय साइड में लिख दें क्या, बाय साइड में लिख दें by closing stock departmental A का कितना है सर, एक लाख। बोलता है उसके अंदर बीस हजार रुपए जुड़ा हुआ है जो ट्रांसफर किया था बी ने। कहने का मतलब सर ए का जो भी क्लोजिंग स्टॉक है ना, इसमें बीस हजार रुपए वो है जो किसने ट्रांसफर किया था सर, बी ने किया था। मतलब कि ट्रांसफर तो वाली बात तो नहीं बोला, बोला कि इसके अंदर बी ने जो भी व्हाटएवर करा हो उसका जुड़ा हुआ है। और यहां पे ध्यान रखना, जैसे मान लेते हैं ए है और बी है, अगर बी ए को ट्रांसफर कर रहा है और ए बोले ये मेरी कॉस्ट है, ये मेरी कॉस्ट है, तो that is वो सेलिंग प्राइस ही है। ब्रांच में भी देखा था हमने। अगर ए बी को, अगर बी बोले ना मेरी कॉस्ट है ये, तो वो सेलिंग प्राइस नहीं है, ठीक है। यानी जो दे रहा है वो कॉस्ट बोले तो सेलिंग प्राइस नहीं है, जो ले रहा है गुड्स को अगर वो कॉस्ट बोल दे तो सेलिंग प्राइस का पार्ट माना जाएगा। तो यहां क्या कहता है, एक बार फिर से ध्यान से पढ़े इस एडजस्टमेंट को। कहता है closing stock of department A one lakh include, इसमें जुड़ा हुआ है गुड्स डिपार्टमेंट बी से मिला है, और बी से कितना मिला हुआ है बीस हजार at cost to department A, जो कि डिपार्टमेंट ए का कॉस्ट था।
यानी सर यहाँ पे ट्रांसफर नहीं हो रहा। पहले क्या करते थे सर, अगर बी ने ए को दिया है तो बी के लिए सेल्स हो जाता था और ए के लिए परचेज हो जाता था, यही होता था। यहाँ पे पूरे सवाल में ऐसा नहीं बोला है कि हमने उसको गुड्स दिया, लेकिन लास्ट लास्ट में बोल दिया उसके क्लोजिंग स्टॉक में सिर्फ जुड़ा हुआ है। तो मतलब सर अगर ट्रांसफर नहीं हुआ तो उसका स्टॉक दूसरे में कैसे जुड़ा हो सकता है? तो जवाब है इसने जो भी ट्रांसफर हुआ होगा ना उसने सेल्स में ही इंक्लूड कर दिया होगा। समझ रहे हो बात को? अलग से ना बता के उसने सेल्स और परचेज में दिखा दिया होगा जोड़कर। तो चलो हमारी थोड़ी सी कंफ्यूजन को दूर कर दी उसने। तो सर यहाँ पे जो बीस हजार है इस पे स्टॉक रिजर्व निकलेगा, क्योंकि एक लाख क्लोजिंग स्टॉक तो दिखा नहीं सकते, इसमें बीस हजार जुड़ा हुआ है तो स्टॉक रिजर्व वो कहाँ चला जाएगा, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस में। चलिए अगले एडजस्टमेंट में कहता है कि closing stock of department B, जो बी का क्लोजिंग स्टॉक है that is two lakh rupees. Department B का क्लोजिंग स्टॉक कितना है, दो लाख रुपए। Include goods from department A, इसके अंदर डिपार्टमेंट ए से जो गुड्स मिला वो इंक्लूड है, और उस गुड्स की कीमत कितनी है, तीस हजार, कॉस्ट टू डिपार्टमेंट बी। यानी कहानी उल्टा हो गया। अभी तक हमने सवाल में देखा था एक ने इसको ट्रांसफर किया, एक ने इसको, बस बात खत्म। अब यहाँ पे क्या सवाल आ गया, इसने भी उसको दिया और दूसरे ने भी इसको दिया, यानी दोनों तरफ से बातें चल रही है। यानी सर इस वाले गुड्स के अंदर जो है किसने बेचा है इसको, ये वाला जो सेल्स है वो बेचा किसने, बी का तो क्लोजिंग स्टॉक है लेकिन इसमें ए ने बेचा हुआ है, है ना। और इस वाले में इसका तो क्लोजिंग स्टॉक है लेकिन किसने बेचा हुआ है इसको, और इस क्लोजिंग स्टॉक को सारा नहीं, इसमें सिर्फ मात्र, और इस वाले में कितना, बीस हजार, है ना। चलिए सर अब आगे क्या कहता है, आगे कहता है opening stock of department A and B include value of दस हजार एंड पंद्रह हजार taken from department B and department A respectively, cost transfer department. यानी कहता है सर बात सिर्फ यहीं तक नहीं है, जो ओपनिंग स्टॉक है इसके अंदर भी कुछ ना कुछ पार्ट जुड़ा हुआ है। कहता है जो ए का है ना उसमें कितना जुड़ा हुआ है, दस हजार जुड़ा हुआ है। ए वाले में कितना जोड़ रखा है और सर बी वाले में कितना जोड़ा हुआ है, पंद्रह हजार रुपए। चलो ठीक है सर, लेकिन अभी तक ये नहीं पता चला कि भैया क्या करना है नहीं करना है। कहता है the gross profit uniform year to year. देखो अब देखो आपने एक सवाल किया था जिसके अंदर क्या था सर, ओपनिंग स्टॉक का जीपी रेट अलग था ओपनिंग स्टॉक का याद हो तो दिखा देते हैं। कौन सा किया था सर जिसमें ओपनिंग का तीस परसेंट दे रखा था, शायद यही था क्या, ये था। ओपनिंग स्टॉक का जीपी रेट कितना था, तीस परसेंट departmental और डेट दे दिया था, लेकिन क्लोजिंग का तब भी हमने निकाला था। लेकिन इस सवाल के अंदर सर जो जीपी रेट नए वाला निकलता है ना, वो नए वाला जीपी रेट तो कहां के लिए होता है, सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग के लिए होता है, ओपनिंग पे तो वो अप्लाई नहीं होता। लेकिन जो ये लाइन इसने बोल दिया ना, इस लाइन ने प्रूव कर दिया कि भैया year on year same GP रहेगा, यानी जो क्लोजिंग पे लगेगा जीपी वही किस पे होगा, ओपनिंग पे। इस लाइन ने बता दिया बस हमें। तो सर हम यहां पे जीपी रेट भी निकालेंगे, तो जीपी पहले तो जीपी रेट निकालने के लिए हमें क्या चाहिए सर, जीपी अगर आपको निकालना है जीपी रेशियो, तो सिंपल सी बात है आपको जीपी चाहिए और क्या चाहिए, सेल्स चाहिए इंटू हंड्रेड। दोनों सवालों के सेल्स तो गिवन है, दोनों departmental के सेल्स तो गिवन है, लेकिन दोनों departmental का ग्रॉस प्रॉफिट नहीं गिवन, तो हम निकाल लेते हैं। तो ये आ गया कितने, ग्यारह लाख, ये आ गया हमारा ग्यारह लाख, और ये आ गया बारह और सत्रह लाख, और इधर आ जाएगा हमारा ग्यारह लाख, और इधर आ गया सत्रह लाख। यहां पे लिख देंगे ग्रॉस प्रॉफिट ट्रांसफर कहां कर देंगे सर, पी एंड एल। तो अगर हम निकालते हैं तो कितना माइनस होगा, पचास सात लाख, तो ये कितने आएंगे, चार लाख, और इसको माइनस करें तो नहीं, नौ चार तेरह, साढ़े सात लाख, सात लाख पचास हजार। बाई साइड में आ जाएगा बाई जीपी, और जीपी आ जाएगा हमारा चार लाख, और यहां पे आ जाएगा सात लाख पचास हजार। सर ठीक है, मैं यहीं पी एंड एल भी बना लूंगा, पी एंड एल भी यहीं बना लेंगे। ये यहां तक रहेगा हमारा, ठीक है। पी एंड एल की बारी आएगी नहीं, नहीं मेरे पास नहीं, यहां बना लेते हैं पी एंड एल, यहां बना लेते हैं पी एंड एल।
पी एंड एल में सबसे पहले तो नेट प्रॉफिट यहाँ से निकाल लेते हैं। दैट इज आपका ये आएगा चार लाख और सेवन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड, चार लाख और सात लाख पचास हज़ार। और यहाँ हो गया टू नेट प्रॉफिट ट्रांसफ़र या profit transfer to general P and L तीन पचास। और ये कितना आ जाएगा? पिछहत्तर हज़ार माइनस करोगे तो छह लाख पिछहत्तर हज़ार। बाई साइड में आ जाएगा ये डिपार्टमेंट ए से और डिपार्टमेंट बी से। तीन लाख पचास हज़ार और छह लाख पिछहत्तर हज़ार। तीन पचास और छह पिछहत्तर। तो सर तीन पचास प्लस छह पिछहत्तर। सर दस लाख पच्चीस हज़ार। अब मज़े की बात है सर, बस इसमें एक काम रह गया स्टॉक रिजर्व वाला जिसका आप वेट कर रहे हो कि निकालेंगे कैसे। तो अब सबसे पहले जीपी रेशियो दोनों का निकाल लिया जाए, है ना? दोनों का अगर जीपी रेशियो निकाल लिया जाए, नेक्स्ट पेज पे निकाल लेते हैं। डिपार्टमेंट ए का, यहाँ पे निकाल लेते हैं डिपार्टमेंट ए का जीपीआर और फिर निकाल लेंगे डिपार्टमेंट बी का जीपीआर। तो सर डिपार्टमेंट ए का हमारा जो प्रॉफिट है वो है हमारा चार लाख और उसका सेल्स है वो दस लाख है। इंटू में हंड्रेड इंटू तो फोर्टी परसेंट। सर डिपार्टमेंट बी का मैं दिखा भी देता हूँ, देखिए डिपार्टमेंट ए का सेल और जीपी, बी का पंद्रह और साढ़े सात, तो बी का हो गया साढ़े सात का प्रॉफिट और पंद्रह लाख इंटू में हंड्रेड, तो आपको पता चल गया इसका कितना है सर, फिफ्टी परसेंट है, है ना? क्या? अच्छा ये दस लाख है, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अब हमारा मुद्दा है कि पहले ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व निकाल लेते हैं। तो सर ओपनिंग स्टॉक पे रिजर्व हमें 40 और 50 पता चल गया तो यहीं लिख लेते हैं। सर ये वाला जो प्रॉफिट है ना, ये 40 परसेंट के दर से कमाया गया है, 40 प्रतिशत के रेट से कमाया गया, और ये वाला कमाया गया 50 परसेंट। देखो मैं आपको समझाने के लिए यहाँ लिख रहा हूँ, एग्जाम में ऐसे लिख के नहीं आना है आपको, इस बात का ध्यान रखना है। कुछ बच्चे इस तरीके से लिख के आएँगे तो मार्क्स नहीं मिलने वाला। चलिए सर जनरल एक्सपेंस भी बांट दिया, इसे हटा देते हैं। अब जीपी रेशो पीछे निकाल ही लिया है तो यहाँ पे साफ साफ कर लेते हैं।
क्या करना है सर? ओपनिंग स्टॉक, सबसे पहले opening stock. Sir opening stock A का भी लेंगे और डिपार्टमेंट बी का भी लेंगे। तो सर ओपनिंग स्टॉक जो डिपार्टमेंट ए और बी की हम बात करें तो कितने कितने हैं? सर ए का ओपनिंग स्टॉक डिपार्टमेंट पचास हजार है, लेकिन हम तो स्टॉक रिजर्व निकाल रहे हैं, जितना हिस्सा जुड़ा होगा वही लेंगे ना। तो कितना लेने वाले हैं? दस हजार। और बी पे कितना है? पंद्रह हजार। तो इसके ऊपर अगर स्टॉक रिजर्व निकाल लें, स्टॉक रिजर्व, तो इसके ऊपर कितने परसेंट रेट था? ए का बोल रहा था कि कितना कमाता है ए जीपी, लेकिन सर ए अपनी ओपनिंग स्टॉक में थोड़ी ना अपना रख लेगा। ए के ओपनिंग स्टॉक में किसका स्टॉक जुड़ा हुआ होगा? बी का जुड़ा होगा। तो जीपी किसका अप्लाई होगा? बी का। तो यहाँ पचास परसेंट अप्लाई करेंगे आप, सिंपल सा लगाओ कॉमन सेंस। तो सर पांच हजार रुपए आ गया, और यहाँ चालीस परसेंट अप्लाई करेंगे, that is छह हजार रुपए आ गया। पहले तो ये देख लीजिए ओपनिंग स्टॉक का, समझ में आई बात आपको? अब किस पे आ जाएंगे हम? सेम करने वाले हैं काम किस पे सर? क्लोजिंग स्टॉक पे। तो इधर क्लोजिंग स्टॉक का ले लेते हैं। तो डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी, तो डिपार्टमेंट ए का क्लोजिंग स्टॉक कितना था? एक लाख, और डिपार्टमेंट बी का कितना था? दो लाख। तो ए के ऊपर फिर से जीपी अप्लाई करेंगे, तो यानी स्टॉक रिजर्व निकालेंगे, तो कितना लगेगा इस पे सर? इस पे लगेगा पचास परसेंट, that is आपका पचास परसेंट जीपी है, तो कितने आ जाएंगे? पचास हजार रुपए। सॉरी ये एक लाख तो था ही नहीं ना, बीस और दस था, मैंने टोटल ले लिया, मैंने ले लिया टोटल। एक लाख थोड़ी ना, एक लाख तो टोटल स्टॉक है और सारा इसी से थोड़ी लेंगे हम, तो इससे बीस हजार और एक से तीस हजार। तो इसके ऊपर हम स्टॉक रिजर्व अगर निकालते हैं तो फिफ्टी परसेंट मतलब के दस हजार और इस पे फोर्टी परसेंट मतलब के बारह हजार। अब बड़ी सिंपल सी बात है, ओपनिंग स्टॉक का रिजर्व हम इधर लिख देते हैं और क्लोजिंग का इधर लिख देते हैं। इस काम को आसान करने के लिए हम नेट भी कर सकते हैं। तो देखा जाए तो क्लोजिंग का अपना हमारा है ए का दस हजार और पांच हजार, तो नेट में पांच हजार रुपए बच रहे हैं। तो पांच हजार रुपए क्लोजिंग वाले का साइड ज्यादा है, तो इसलिए मैं स्टॉक रिजर्व लिख देता हूं यहां, स्टॉक रिजर्व। और departmental ए का कितना बन रहा है सर? पांच हजार। सेम बी का देखा जाए तो बारह हजार है और इसका छह हजार, तो बी का कितना बन रहा है? बी का बन रहा है छह हजार। अल्टीमेटली स्टॉक रिजर्व आ गया ग्यारह हजार और आप यहां पे प्रॉफिट निकाल सकते हो इजीली। सर प्रॉफिट अगर निकालते हैं यहां पे इजीली प्रॉफिट की बात करें तो कितना प्रॉफिट निकल के आएगा? प्रॉफिट निकल के आएगा सर दस लाख पच्चीस हजार, दस लाख पच्चीस हजार। और टू नेट प्रॉफिट या फाइनल प्रॉफिट बोल लो, ग्यारह माइनस कर देंगे तो दस लाख कितने आ जाएंगे, चौदह हजार रुपए, बस खत्म हमारा। तो ये हमारा स्टेप बाय स्टेप आंसर भी दे रखा है जिसको आप क्या कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। बताइए समझ में आए? समीर का कहना है स्टॉक रिजर्व का मतलब क्या होता है, प्रॉफिट। स्टॉक रिजर्व का मतलब होता है प्रॉफिट, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का मतलब होता है प्रॉफिट, लोडिंग का भी मतलब क्या होता है हमारा प्रॉफिट। नाम अलग अलग दे रखे हैं अकाउंट्स के अंदर, लेकिन सबका मतलब सिर्फ क्या है हमारा प्रॉफिट का हिस्सा। बताइए किसी को कोई डाउट? चलो अभी शायद पिछले क्वेश्चन की बात कर रहे हो गौतम, एक नया क्वेश्चन कर रहे हैं हम, इस क्वेश्चन को देखते हैं, फिर जो डाउट होगा वो पूछ लीजिएगा। तो परचेज का है हमारा यहाँ पे 160 और 160 के बाद 125 और 120 के बाद, बाद 80। जो खर्चे को बांटने का एलोकेशन का है ना, मैं एक चार्ट दे दूंगा कि भैया अगर लाइट हो तो उसे लाइट पॉइंट में भी बांटा जा सकता है, एरिया में भी बांटा जा सकता है, जो चीज अवेलेबल होगा उसमें बांटा जा सकता है। वो एक चार्ट दे दूंगा जिससे आपका काम आसान हो जाएगा। सैलरी एंड वेजेस बताया नहीं, पहले सेल्स भी लिख लेते हैं, बाय सेल्स। तो सेल्स की बात करें तो एक लाख पचहत्तर हजार और वाई की सेल्स है हमारा एक लाख चालीस हजार और जेड की सेल्स है पैंतीस हजार और सैलरी एंड वेजेस है तो पी एंड एल का पार्ट है, रेंट भी पी एंड एल का पार्ट है, सन्ड्री एक्सपेंस भी, यानी सर ये आपको पहले से ही प्रॉफिट एंड लॉस दे रहा है। तो सर ये पी एंड एल का पार्ट है तो हम ट्रेडिंग तो यहीं बंद कर देंगे। ये लीजिए क्लोजिंग स्टॉक दे दिया इसने, बाय साइड में लिख देते हैं क्लोजिंग स्टॉक साठ हजार और बीस हजार तीन सौ, साठ हजार एक सौ है ये, साठ हजार एक सौ। इसके बाद बीस हजार तीन सौ के बाद चौवालीस छह सौ। सर निकालिए जीपी, बताइए टोटल करके क्या आता है। वन सेवेंटी फाइव, तेईस इक्यावन, एक चालीस पैंतीस हजार सेवेंटी अस्सी हजार क्यों? अच्छा इधर लॉस आ गया, तो बाय ग्रॉस लॉस माइनस अस्सी तो चार सौ। अब तो ये प्रॉफिट ही profit, one six zero three double zero to GP seventy eight one hundred, पैंतीस पैंतीस तीन सौ, तीन सौ। अब बाय साइड में आ जाएंगे ना, बाय साइड में जीपी लिखेंगे सेवेंटी फाइव वन हंड्रेड, पैंतीस तीन सौ, लेकिन जीएल को इधर ले जाएंगे टू जीएल चार सौ। अब हम आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं ट्रांजैक्शन एंड टेप रिकॉर्ड। दो चीजें देखो, ये ट्रांस सॉरी ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर और टेप रिकॉर्डर। ट्रांजिस्टर होता है रेडियो, रेडियो और tape recorder has been sold showroom and repair etcetera. Showroom में भी बेचा जाता है और उस पर रिपेयर भी होता है। मेड इन फैक्ट्री, जिसको फैक्ट्री में बनाया जाता है। कहता है apportionment of the salary wages is showroom. Showroom का मानिए तीन बटा चार, फैक्ट्री का मानिए एक बटा चार, और salary and wages showroom that is divided into X and Y. इसका मतलब सर एक्स और वाई जो है ये हमारा शोरूम है, ये दोनों जो क्या है हमारा शोरूम है। क्वेश्चन में ट्रिकी पॉइंट यही था। और ये क्या है हमारा फैक्ट्री। तो कहता है जो भी सैलरी का खर्चा है, यानी जो भी सैलरी का खर्चा लोगे उस खर्चे को कैसे बांटोगे। देखिए सैलरी है हमारा, देखिए सैलरी है हमारा सर, कितने सैलरी है, सैलरी दे रखा है दस हजार आठ सौ। पहले तो इसको दो पार्ट में बांट दीजिए, यानी sir three by four one by four, तो दस आठ सौ divided by three by four and one by four, तो आपका हो गया थ्री इज टू वन, तो एक हो गया थ्री यानी एटी वन हंड्रेड और एक हो गया वन, that is सत्ताईस सौ, यही होगा ना, या गलत बांट दिया। अब कहता है यहां पे जो एटी वन हंड्रेड है, मुद्दे की बात है शोरूम तीन बटा चार है, तो ये शोरूम है और ये क्या है फैक्ट्री कहता है शोरूम का जो खर्चा है वो दो शोरूम है ना हमारे, एक शोरूम हमारा एक्स है एक वाई, बोलता है इसके अंदर अड़तालीस हजार है। ओके, मैंने क्या बांट दिया फिर, सैलरी एंड वेजेस 48 है, मैंने कोई और डिजिट उठा लिया नीचे वाला, कोई बात नहीं, तरकीब टेक्निक वही रहने वाला है। डिवाइड फोर इंटू थ्री, तो ये आएगा छत्तीस हजार और ये आ जाएगा चौबीस हजार। अब कुछ बच्चों का मुद्दा हो सकता है कैसे आया छत्तीस हजार, तो अड़तालीस हजार गुना में तीन बटे चार, और इसको आप कर ही लोगे एक बटा चार, ये अड़तालीस हजार डिवाइड चार, अच्छा बारह हजार, ये बारह हजार। अब क्या करना है, इसको भी दो डिपार्टमेंट में बांटना है, एक्स में और वाई में। तो इसको दो डिपार्टमेंट में छत्तीस हजार को बांटना है, वो भी किस वन इस टू टू में। तो सर एक का आएगा बारह हजार और एक का आएगा, तो रेशियो बन गया एक्स डिपार्टमेंट का बारह हजार, वाई का और बारह हजार। ये था सैलरी। किसी को दिक्कत? कहता है apportionment of salary and wages इस हिसाब से बटेगा। आगे और कुछ बातें बताई कि रेंट को बांटना पांच सौ रुपए पर मंथ, यानी फैक्ट्री का 500 पर मंथ है और शोरूम का अपोर्शनमेंट इक्वली। तो सर रेंट का अगर देखा जाए तो रेंट का अगर देखें तो रेंट है कितना, दस हजार। तो सर दस हजार आठ सौ में से पांच हजार रुपए तो फैक्ट्री का चले जाएगा, दैट इज जेड है हमारा। तो यानी पांच सौ रुपए पर मंथ के हिसाब से बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो छह हजार, बाकी बच गए अड़तालीस सौ। इसको बोला बराबर बांट दो तो कितना बटेगा ये, चौबीस सौ और चौबीस सौ। तो बड़ा सिंपल सी बात है, थोड़ा दिमाग लगाना है बस। तो ये था रेंट, तो यहां आएगा चौबीस सौ और यहां आएगा चौबीस सौ और यहां आएगा छह हजार। इसके बाद है हमारा सन्ड्री एक्सपेंस ग्यारह हजार। कहता है sundry expense are in the sales ratio of department. Sir department का सेल्स रेशियो क्या है, one seven five is to one four zero is to thirty five है ना, थर्टी फाइव। तो काट रहे हैं तो कट रहा है ये पैंतीस, कितना कट रहा है ये फाइव फोर और वन, ऐसे वन थोड़ी होगा। अच्छा ये आएगा five is to four is to one. तो सर फाइव फोर वन में बांट दीजिए ग्यारह हजार, जो कि है एक्सपेंस। तो फाइव फोर वन ग्यारह हजार, इसका मतलब सर ग्यारह हजार डिवाइडेड बाय टेन इंटू में फाइव, पचपन सौ और चौवालीस सौ और ग्यारह सौ। सर अब यहाँ फाइनल, क्या यहाँ जर्नल पी एंड एल बनाने की कोई आवश्यकता है? तो जवाब है नहीं, कोई मौका ही नहीं मिल रहा जर्नल पी एंड एल बनाने का, कुछ दिख ही नहीं रहा। आप देख लेते कहाँ लॉस कहाँ प्रॉफिट। हाँ, कंसोलिडेट करने के लिए बना लोगे आप, कंसोलिडेट करने के लिए आपको बनाना पड़ेगा। तो सर ये पिछहत्तर हजार है, ये तो निपट जाएगा प्रॉफिट में, ये पैंतीस और पैंतीस हजार तो इधर ही हो रहा है, चौबीस और चार अट्ठाईस, चलो इधर दो के प्रॉफिट, इसका तो लॉस ही चलेगा। तो कितना टोटल आ रहा है? Seventy five one hundred, seventy five one hundred और बाय लॉस आ जाएगा, क्या है इसका, कितना है? उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस पाँच सौ है, माइनस करके यही आएगा। ए का क्या बताया, यही टोटल आएगा, और पैंतीस तीन सौ, टू नेट प्रॉफिट क्या आ रहा है? पचपन सौ, पचपन दो सौ, यहां पैंतालीस। अब सर एक जर्नल पी एंड एल बना लेते हैं। सर जर्नल पी एंड एल का मतलब ताकि हम एक फाइनल प्रॉफिट तो निकाल के दें, तो बाय साइड में चला जाएगा हमारा आपका नेट प्रॉफिट departmental एक्स का और वाई का, that is हमारा आ जाएगा पचपन दो सौ और पैंतालीस सौ, और टू साइड में आ जाएगा, टू साइड में आ जाएगा, क्या आएगा सर? लॉस, that is आपका उन्नीस पाँच सौ। तो फाइनल निकाल लो क्या बनता है। फाइनल तो प्रॉफिट में ही बैठे हम, लेकिन अगर मुझे फैसला लेना हो तो मैं सर्विस डिपार्टमेंट बंद कर दूंगा मैं, और किसी और को हायर करवा दूंगा यहाँ, क्योंकि वो डिपार्टमेंट मुझे लॉस दे रहा है। माइनस उन्नीस पाँच सौ, चालीस दो सौ, ये आ गया टू फाइनल प्रॉफिट।
To final profit. अब बताइए कोई डाउट, बताइए कोई डाउट, क्लियर है? तो हमारे बुक में सवाल नंबर वन मैं, टू मैंने कर दिया था, थ्री मैंने कर दिया, फोर आप कर लोगे, सिंपल सा था वो, उसमें सिर्फ ट्रेडिंग बनाना था। फाइव भी हमने कर लिया है। सवाल नंबर सिक्स भी आसान है आपके बुक का, दिखा दीजिए मैं देख लेता हूं सिक्स कैसे होगा। सवाल number six, question number six, जो सिक्स है आपकी किताब में गिवन, वो भी बड़ा आसान है। हर departmental का परचेज है, हर डिपार्टमेंट का ओपनिंग स्टॉक है, हर डिपार्टमेंट का सेल है। कहता the rate of gross profit same in each cases, prepare departmental trading account. कहता है ग्रॉस प्रॉफिट सब में सेम है और उसी के अकॉर्डिंग हमें बना के दिखा देना है departmental trading profit and loss account. अब मुद्दे की बात यहां पे यह है कि departmental, आप याद करो इलस्ट्रेशन नंबर टू, तो वहां पे भी परचेज टोटल में तो दे रखा था, लेकिन हर एक departmental का कितना परचेज होगा नहीं पता था। यहां सेम कहानी वही है। तो अगर आपको इस सवाल को करना है तो पहले इलस्ट्रेशन नंबर टू को रिवाइज कर लीजिए, उसके बाद बड़े आराम से हो जाएगा। ये सेम कहानी, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन है। सेवन क्वेश्चन आपने करना है, नहीं होगा तो मैं करा दूंगा। बस इसमें बस यही था, इंटर departmental ट्रांसफर होता है उसके अकॉर्डिंग था। सवाल नंबर एट बड़ा आसान क्वेश्चन है, बस यहाँ पे एक्सपेंस कमीशन कैसे कैसे दे रखा है आपका हो जाएगा। और सवाल नंबर नाइन भी आपका हर डिपार्टमेंट का अलग अलग है, यहाँ रेशियो बांटना आएगा। तो मैं इस चैप्टर को ना यहाँ पे खत्म करूंगा। हालांकि सवाल नंबर जो टेन है, टेन के अंदर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो कहता है ओपनिंग परचेज क्लोजिंग सब दे रखा है, रेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का दे रखा है, light point value of assets और फ्लोर एरिया ऑक्यूपाई। तो मैं ऐसा करने वाला हूं आप सभी के लिए कि एक किस चीज को किस अपोर्समेंट में बांट दिया जाए उसका मैं एक छोटी सी वीडियो बना के डाल दूंगा कि आपको रेंट को कितने हमारे पास ऑप्शन है। देखो रेंट किस किस में बट सकता है, रेंट बट सकता है फ्लोर एरिया के में, रेंट बट सकता है डायरेक्ट वेजेस में। तो कुछ हमारे पास ऑप्शन है, लेकिन जो पहला है वो नहीं मिला तो दूसरे में चले जाएंगे हम। बेसिकली ये बांटने वाला काम कॉस्टिंग के अंदर एक ओवरहेड एलोकेशन का चैप्टर है, वहां पे है। तो मैं आपको वो प्रॉपर लिखवा दूंगा, अगली क्लास में दिखाई मैं दूंगा वो चार्ट, आप उसको नोट कर लेना किसमें बांटना है, तो झंझट खत्म हो जाएगा। तो जो bcom में क्वेश्चन आए आप वो भी कर लोगे और आगे का भी कर लोगे। इसके अलावा भी एक दो क्वेश्चन जैसे जैसे कराना होगा हम करेंगे।
अगली क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास जो की है उसके अंदर हम ए एस नाइनटीन लीज स्टार्ट भी करेंगे और खत्म भी हो जाएगा, क्योंकि अब वो थियोरिटिकल चैप्टर बचे हुए हैं लीज। तो अगली क्लास में हम लीज करेंगे और फिर उससे अगली क्लास में हमारा इंटेंजिबल एसेट्स होगा। इंटेंजिबल एसेट्स कौन सा है हमारा, ए एस ट्वेंटी सिक्स, उसको हम पढ़ लेंगे, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कुछ थियोरेटिकल पार्ट कवर करने हैं। तो हो सकता है कि अगली क्लास में लीज और ए एस ट्वेंटी सिक्स दोनों ही खत्म हो जाए, अगर थोड़ी लंबी क्लास रखे तो। फिर हम स्टार्ट करेंगे तसल्ली से क्या, एनपीओ, नेट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। और जो प्रोसेस, प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग है, जो ग्यारहवीं वाले थे, थ्योरी मैंने सारा का सारा अपलोड कर रखा है। अब मैं ऐसा करने जा रहा हूं कि एक कंबाइन कर देता हूं सारे थ्योरी को, जिससे बच्चों को आसानी हो, एक ही बार में देखे दो से तीन घंटे की वीडियो और पूरे बुक का थ्योरी आपका इजीली क्या हो जाए, खत्म हो जाए। तो वो बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा कल तक, ठीक है। इसके बाद हमारा एनपीओ धीरे धीरे चलता रहेगा टिल आपका एग्जाम। एग्जाम कब है आपका, इकतीस तीन मार्च को है, तीन मार्च को है, यानी हमारे पास जो भी टाइम बचेगा क्लासेस रेगुलर लेंगे और तब तक हम धीरे धीरे वो कवर करते रहेंगे। अब बता दीजिए इसमें किसी का डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।